नमस्कार दोस्तों, utkarsh nursing classes के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है। जी हाँ दोस्तों, तीन सौ साठ डिग्री सीरीज जहां नर्सिंग के तमाम सब्जेक्ट को तीन सौ साठ डिग्री पे घुमाया जाता है और वो क्वेश्चन डील किए जाते हैं जो आपके अपकमिंग एग्जाम को नस्ते नाबूद करने के लिए बहुत बेहतरीन साबित होने वाले हैं। तो जोड़ दीजिएगा, जगा दीजिएगा तमाम उन विद्यार्थियों का जिनका ख्वाब nursing officer बनना है, लेकिन अब तक अपने तीन सौ साठ डिग्री की क्लास से वो रूबरू नहीं है। सारे बंदों को बता दीजिएगा क्या औकात होती है, क्या कंसेप्ट होते हैं, क्या नॉलेज होता है, क्या रैशनल होता है और किस प्रकार से एग्जाम की खोपड़ी में छेद किया जाता है। तमाम क्वेश्चनों को, तमाम सब्जेक्ट को जब एक साथ में डील करते हो तो दुनिया का कोई नर्सिंग क्षेत्र में ऐसा पेपर नहीं होगा जिसे आप नस्ते नाबूद नहीं कर पाओगे, क्योंकि यहां हर दिन आपके लिए एक एग्जाम सेशन कंडक्ट किया जाता है और वो क्वेश्चन लाए जाते हैं जो एग्जाम के रिगार्डिंग जरूरी होते हैं। एक भी इजी क्वेश्चन यहां डील नहीं किया जाता और एक भी सेकंड यहां वेस्ट नहीं होता है, क्योंकि ये राफेल उड़ाया जाता है और राफेल कंसेप्ट जहां फंसते हैं बस एग्जामिनर को वहीं सोचने पर मजबूर करना पड़ता है। ये आप लोगों ने यूपीपीएससी एग्जाम देकर के फील कर लिया होगा, पिछली बार यूपीपीएससी देकर फील कर लिया होगा, नॉर्सेट देकर के फील किया होगा, अभी तक आए गए तमाम सीएचओ के पेपर देकर फील कर लिया होगा। बस आप सभी विद्यार्थियों को यही कहना चाहता हूं कि लास्ट तक जो अंत तक मैदान में बना रहेगा वही मैदान जीत के ले जाएगा। बस विश्वास कीजिएगा तीन सौ साठ डिग्री परिवार पे और अपनी मेहनत को चार चांद लगा दीजिएगा। एग्जाम हॉल में जाकर के एक ही गूंज निकलेगी, उत्कर्ष परिवार और उत्कर्ष परिवार। अच्छे से खुद के अंदर कॉन्फिडेंस डेवलप करना है और याद रखिएगा, हो चुका रण का आगाज युग बदलने की तैयारी में, जीत उसी की होगी जिसका संघर्ष से जारी। संघर्ष जारी रखना, बैठे बैठे कुछ नहीं मिलता मेरे दोस्त, मेहनत करनी पड़ेगी, खुद को जलाना पड़ेगा, इस आग की इस भट्टी में, स्ट्रगल के दौर में खुद को बिजी करना पड़ेगा। दुनियादारी, मोह माया सब छोड़ने पड़ेंगे, पढ़ाई के अंदर लागू करना पड़ेगा और पढ़ाई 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 ये सारी चीजें दिखेगी और दिमाग में एक ही भूत सवार होगा और वो होगा सिलेक्शन का, तो मैदान जीत के ले जाओगे। Good morning all of you dear. शुरुआत करने जा रहा हूं आज के दिन के बेहतरीन सेशन की। पहला क्वेश्चन आपके सामने कतई जहर वाला होगा, ध्यान से पढ़ेगा और प्लीज कोई भी विद्यार्थी कॉपी पेस्ट नहीं करेगा। कमेंट सभी बच्चों को करना है, कॉपी पेस्ट नहीं करना है। और तीन सौ साठ डिग्री की नोटबुक सारे विद्यार्थियों के पास में होनी चाहिए जिसमें अच्छे से अपने नोट्स प्रिपेयर कीजिएगा। एग्जाम हॉल से चार दिन पहले, तीन से चार दिन का समय जब आपका दिमाग कहीं नहीं टिक पाए, किसी भी बुक में नहीं टिक पाए, उस टाइम में तीन सौ साठ डिग्री की नोटबुक को खोल देना और एग्जाम को जाकर के एग्जाम हॉल में एक ही गूंज निकलेगी। फिर पहला क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी से मैक्सिमम बच्चे तक क्लास को शेयर करके कनेक्ट कर दीजिएगा ताकि ये अपना राफेल को राफेल की तरह उड़ा पाए। दोस्तों पहला क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है, the first first course of the oral contraceptive pill should be started on the oral contraceptive pills का फर्स्ट कोर्स कब स्टार्ट करना चाहिए? फर्स्ट कोर्स का मतलब पहला डोज, और किसके लिए पूछा है? Oral contraceptive pill. अरे सर ये कौन सी पिल होगी मेरे दोस्त? इसे बोला जाता है हार्मोनल पिल। इसे क्या बोला जाएगा? हार्मोनल पिल नाम से जाना जाता है। हाँ बेटा, पिल का मतलब गोली, पिल्स का मतलब गोली होती है और ये हार्मोनल गोली बॉडी में हार्मोनल बैलेंस बना के रखेगी और हमारे अंदर क्या नहीं होने देगी सर? ओव्यूलेशन नहीं होने देगी। क्या मेंस्ट्रुएशन साइकिल आएगा? रेगुलर आएगा।
मेंस्ट्रुएशन साइकिल अपना रेगुलरिटी के साथ में चला रहेगा, लेकिन ओवुलेशन नहीं होने देगी। और जब ओवुलेशन नहीं होगा तो कोई डर वाली बात नहीं है, ठीक है। आपसे पूछा स्टार्ट कब करें, तो पहले दिन, तीसरे दिन, पांचवें दिन या चौदहवें दिन। याद रखिएगा, अगर कोई बच्चा ये सोच रहा है कि सर चौदहवें दिन ओवुलेशन होता है, चौदहवें दिन स्टार्ट कर दें, तो मेरे दोस्त जिस दिन गोली लोगे उसी दिन ओवुलेशन हो जाएगा, प्रेगनेंसी के चांसेज बहुत ज्यादा हैं। तो इस टाइम तो लेने का कोई कंसेप्ट नहीं है, क्योंकि चौदहवें दिन को ही क्या बोला जाता है सर, इसे बोला जाता है ओवुलेशन डे। अरे चौदहवें दिन को ही क्या नाम से जाना जाता है, ओवुलेशन डेज के नाम से जाना जाता है। सर इस दिन क्या निकलेगा, ओवुलेशन निकलेगा। चलेगा, पांचवें दिन स्टार्ट करना है, तीसरे दिन या पहले दिन, तो तमाम विद्यार्थियों के दिमाग में यही आता है कि सर ये जो अट्ठाईस दिन का मेंस्ट्रुएशन साइकिल होता है और अट्ठाईस दिन के अंदर मेंस्ट्रुएशन साइकिल को अगर साइकिल को मेंटेन करना है तो हमें पहले दिन दे देनी चाहिए। नहीं मेरे दोस्त, पहले दिन अगर आप हार्मोनल कॉन्ट्रासेप्शन को दोगे तो उस दिन क्या होगा, मरीज के अंदर उस टाइम में ब्लीडिंग फेज चलती है और ब्लीडिंग फेज के अंदर उसकी इरेगुलरिटी हो जाती है और कई कंडीशन के दौरान वो क्या करती है, एंजाइटी फील करती है और उस मेडिसिन को बंद कर देती है। तो याद रखिएगा, हार्मोनल के अंदर हार्मोनल लेवल बना के रखना है, यानी अगर स्टार्ट कर दिया तो ये सीक्वेंस इसी प्रकार से चलना चाहिए, रुकना नहीं चाहिए अट्ठाईस दिन। ऐसा नहीं यहां ले लिया, लेने के बाद रोक दिया, फिर से ले लिया, फिर रोक दिया, फिर ले लिया, ये नहीं चलेगा। ये वाला सीक्वेंस अगर आप मेंटेन करते हो तो ये परफेक्ट होता। पहले दिन अगर स्टार्ट करते हो तो पहले दिन से आप कंटिन्यू नहीं कर पाओगे, क्योंकि मेंस्ट्रुएशन फेज के दौरान फीमेल की रेगुलरिटी मेंटेन नहीं हो पाती है, तो पहले दिन कभी नहीं देंगे, ये ऑप्शन गलत हो गया। चलेगा, तीसरे दिन दे दें क्या? नहीं सर, लगभग चार से पांच दिन ब्लीडिंग होती है तो बेस्ट टाइम होता है फिफ्थ डे। अरे बढ़िया टाइम क्या देखने को मिलेगा, पांचवें दिन मेंस्ट्रुएशन साइकिल के आपको क्या स्टार्ट कर देनी है, hormonal method of the contraception. Next अगर मैं बता देता हूं इसके अंदर टोटल पिल्स कितनी देखने को मिलेगी, तो आपको जवाब देना सर अट्ठाईस पिल्स देखने को मिलेगी। और इसमें गोली कितनी आएगी सर, अट्ठाईस गोली देखने को मिलेगी। अट्ठाईस में क्या क्या होता है पूछा जाएगा, तो आपको जवाब देना सेवन तो आयरन की होती है और इक्कीस किसकी होती है, हार्मोनल की होती है। इक्कीस किसकी होती है, जवाब देना सर ये हार्मोन की देखने को मिलती है, इंपॉर्टेंट चीज है। हार्मोन क्या देखने को मिलता है, चलेगा चलेगा, क्लास नहीं अटक रही है डियर, बिल्कुल ही नहीं अटकेगी, बस आप राफेल की तरह उड़ाओ। कमेंट बॉक्स को जल्दी से मैक्सिमम बच्चे को जोड़ के स्क्रीन के ऊपर एक नया आंकड़ा लग जाना चाहिए। अभी तक जिसने लाइक नहीं किया लाइक और शेयर करे। जब आंखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, मुश्किल क्या आसान क्या, जब ठान लिया तो ठान लिया। इस बार नॉर्सेट को भरपूर उसकी औकात दिखाई जाएगी। बस आपको तीन सौ साठ डिग्री के साथ में इसी प्रकार से बना रहना है और कमेंट बॉक्स राफेल से धीरे नहीं चलना है। जो बच्चे टुकर टुकर देख रहे हैं, टुकर टुकर देखना छोड़ो। इक्कीस दिन हार्मोन दिया जाता है, सात दिन आयरन क्यों देते हैं, तो जवाब देना प्रिवेंट एनीमिया। ये किसको प्रिवेंट करेगी सर, एनीमिया को प्रिवेंट करती है। नेक्स्ट आपसे पूछा जाएगा ये देने का टाइप क्या होता है, तो इसे बोला जाता है मोनोफेजिक। क्या बोला जाता है सर, इसे मोनोफेजिक नाम देते हैं सर, इसे बाईफेजिक नाम दिया जाता है और इसे नाम दिया जाता है triphasic. Very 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 important, बच्चों को पता नहीं होगा मोनोफेजिक। अरे सर मोनो का मतलब एक और फेज का मतलब सीक्वेंस, तो एक ही फेज में दी जाने वाली तमाम गोलियां क्या कहलाती है, एक ही फेज में, यानी यहां क्या बोलोगे सर, होल टेबलेट या होल मंथ सेम डोज। यहां क्या बोलोगे, होल मंथ सेम डोज, पूरे ही महीने में सेम डोज दे देना क्या कहलाएगा, पूरे ही महीने में सेम डोज दे देना क्या कहलाता है, मोनोफेजिक कहलाता है। इंपॉर्टेंट चीज है। लास्ट लिखा हुआ है ट्राईफेजिक। ट्राईफेजिक का मतलब क्या हो गया, तीन फेज होती है। तो यहां आप क्या बोल सकते हो सर, होल मंथ। यहां क्या बोलोगे, whole month change the dose, whole month change the dose. पूरे ही महीने अगर आप डोज को चेंज करते हो, किसका डोज सर, आयरन का और हार्मोन का। याद रखिएगा आयरन का तो फिक्स ही रहना है। जी हाँ, तुम जलन बरकरार रखना, हम जलवे बरकरार रखेंगे। ये पड़ोसी को जरूर बोल के आना, स्लोगन बना लेना है खुद का। याद रखिएगा मैंने क्या बोला है, ट्राईफेजिक का मतलब क्या होगा, तीन फेज में देना। तीन फेज में कैसे देना, तो जवाब देना whole month change the dose. पूरे ही महीने हार्मोन का डोज चेंज होता है, कभी तीस दे दिया, कभी चालीस, कभी पचास, कभी नब्बे, कभी सत्तर, कभी दस, कभी पांच, कभी सौ, डेढ़ सौ, ये सारी चीजें देखने को मिलेगी। सर आपको एन एम वालों का टेंशन नहीं है, आप हमारी क्लास नहीं लेते। अरे पूजा, आप इंतजार कीजिएगा, जब एन एम पे प्रहार करेंगे तो आप खुद बोल बैठोगे कि वाह मौज कर दी, और इस प्रकार की क्लास लगा देंगे, चिंता मत करो। आपसे ज्यादा टेंशन हमें रहता है जब आप हमारे साथ में जुड़े हुए हो, बिल्कुल टेंशन नहीं लेना। इस बार एन एम को भरपूर औकात दिखाएंगे, कभी टेंशन मत लीजिएगा। जैसे ही एग्जाम नियर बाई आएगा, सुपर फास्ट महा मैराथन क्लासेज के रूप में कवर करवा देंगे। नेक्स्ट लिखा हुआ है बाईफेजिक में क्या होता है सर, बाईफेजिक में एस्ट्रोजन का लेवल, बाईफेजिक में क्या देखने को मिलेगा सर, एस्ट्रोजन के लेवल में चेंजेज होता है और प्रोजेस्ट्रॉन के लेवल में भी क्या होता है, चेंजेज देखने को मिलता है। एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन के लेवल में चेंजेज करना क्या कहलाता है, बाईफेजिक कहलाता है। मोनोफेजिक में सेम रहेगा, बाईफेजिक में चेंज करेंगे और ट्राईफेजिक में पूरे ही महीने चेंज करेंगे, पूरे ही महीने चेंज करेंगे, ये देखने को मिलेगा। बहुत बढ़िया। बाईफेजिक में स्टार्टिंग में एस्ट्रोजन कम कर देंगे और प्रोजेस्ट्रॉन को क्या कर देंगे, बढ़ा देंगे। याद रखिएगा स्टार्टिंग में एस्ट्रोजन कम रहेगा, फिर एस्ट्रोजन बढ़ जाएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। तो ये तीन कंसेप्ट होता है। आयरन एनीमिया के लिए दिया जाता है, इक्कीस दिन हार्मोनल टेबलेट होती है। कई बार अगर आपसे पूछ ले कि क्या अट्ठाईस टेबलेट हार्मोन होती है, नहीं होती। बाईफेजिक का मतलब दो फेज, एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का डोज में चेंजेस देखने को मिलेगा। क्लियर हो गया। अरे एग्जाम की डेट आने से कुछ नहीं होगा, हम कर देंगे, आपके लिए बहुत कुछ सोच रखा है डियर, चिंता मत कीजिएगा। चलेगा। यहां क्या देखने को मिलेगा, पांचवें दिन ये गोली देनी है और गोली कंटिन्यू लेनी है। अगर एक दिन गोली मिस कर देते हो तो दूसरे दिन दो ले लो, अगर दो दिन गोली मिस कर दी तो बंद करके नई जांच करा के नया मेथड ले लो, याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछे सबसे बेस्ट मेथड कौन सा होता है तो यही होता है। अरे सबसे बेस्ट मेथड कौन सा होता है, यही देखने को मिलता है। यहीं पे आपको पता होगा एक नाम देखने को मिलता है। चलेगा चलेगा। एक आपसे बोला जाता है इसका नाम होता है माला एन। माला एन और माला डी क्या है, चलेगा बता दो दोस्तों, माला एन और माला डी क्या है, तो जवाब देना माला एन और Mala D combined hormonal method है। क्या देखने को मिलेगा सर, कंबाइंड, क्या देखने को मिलेगा, कंबाइंड हार्मोनल मेथड को माला एन और माला डी नाम से जाना जाता है। क्लियर हो गया। फर्स्ट डे मोर इफेक्टिव होगा, नहीं होगा गौरव बेटा मिस कर दोगे, फर्स्ट डे मोर इफेक्टिव नहीं होगा, मोर इफेक्टिव फिफ्थ डे होगा। क्लियर हो गया। ऑप्शन में नहीं आता है तो फर्स्ट दे देना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये देखने को मिलेगा। जी हाँ, न्यूली मैरिड हेल्थी कपल को ओ सी पी बेस्ट रहेगा। और अगर आपको पूछ ले लैक्टेटिंग वुमन में देना है तो कौन सा दोगे? मिनी पिल। लैक्टेटिंग वुमन यानी वो माँ जो अपने बच्चे को दूध पिला रही है और वो फिर भी बोल रही है मुझे डर लगता है, मेरे तीन चार पहले से हो चुके हैं और इस बार अगर हाई हाई गलती से मिस्टेक कर दी तो और बच्चे हो जाएंगे और इतने बच्चों का क्या करूंगी, तो वो बोलती है दे दो दे दो कॉन्ट्रासेप्शन दे दो। तो आपने वहां दे दिया सजेशन कि बहन जी लैक्टेशन एमनोरिया मेथड अच्छा होता है, बच्चे को दूध पिलाओ नहीं होगा। उन्होंने बोला इस चक्कर में तो चार हो गए, मुझे तो गोली चाहिए, गोली दो। तो उसे देना मिनी पिल। मिनी पिल में क्या होता है? Low dose of the progesterone use in the mini pills, come dose की प्रोजेस्ट्रॉन दी जाती है, मिनी पिल कहलाती है। Zero point seven five M G का डोज दिया जाता है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। चलेगा, क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है which of the following finding estimate the pregnancy induced hypertension. अरे कौन सी ऐसा ऑप्शन है जो आपको जानकारी दे रहा है प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन? सर ये gestational diabetes mellitus, pregnancy induced hypertension. अरे पी I H का मतलब क्या होगा? प्रेगनेंसी आने के बाद बी पी बढ़ गया, प्रेगनेंसी आने के बाद बी पी बढ़ गया, प्रेगनेंसी खत्म होने के बाद में बी पी घट गया, ये वाली चीज कहलाती है प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन, याद रखिएगा। सर प्रेगनेंसी आने के बाद यानी फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद अगर किसी फीमेल में हाइपरटेंशन हो जाता है, फर्स्ट ट्राइमेस्टर के बाद अगर किसी भी फीमेल में हाइपरटेंशन हो जाता है, क्या हो जाता है सर? हाइपरटेंशन हो जाता है। और जैसे ही प्रेगनेंसी कंप्लीट हुई विद इन अड़तालीस आवर्स उसका बी पी नॉर्मल हो जाता है, डाउन हो जाता है, ये कहलाता है प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन। तो पहला बोल रहा है decrease in the urine protein level. अरे मेरे दोस्त प्रोटीन का लेवल यूरिन में डिक्रीज नहीं होता है, याद रखिएगा। जब भी हाइपरटेंशन होगा बढ़ने की संभावना होगी, कम नहीं होगा। Increase in the urine output, अरे मेरे दोस्त अगर मरीज का यूरिन आउटपुट बढ़ जाता तो बी पी कंट्रोल हो जाता। आपको पता होगा जब भी मरीज में हाइपरटेंशन होता है अपन एक ऑस्मोटिक डायूरेटिक के रूप में फुरसेमाइड का इंजेक्शन लगाते हैं, बोले तो लेसिक्स लगाते हैं। जैसे ही मरीज में लेसिक्स लगाते हैं बॉडी से यूरिन निकलता है और सोडियम निकल जाता है, बी पी कंट्रोल हो जाता। अगर यहाँ यूरिन इंक्रीज रहता, अगर भाई साहब और भाभी जी में यूरिन ज्यादा देखने को मिलता, ये भाभी जी है भाई साहब का अलग एग्जाम्पल है, या अगर भाभी जी में यूरिन ज्यादा देखने को मिलता तो बी पी कंट्रोल हो जाता, ये गलत देखने को मिला। Decrease in the pulse rate, अरे मेरे दोस्त जब बी पी बढ़ता है तो पल्स रेट बढ़ जाती है, कंडीशन कहलाती है टेकीकार्डिया। क्या कहलाती है सर? टेकीकार्डिया नाम दिया जाता है, बढ़ेगी ना कि घटेगी, तो ये भी गलत हो गया। तो क्या देखने को मिलेगा? Unexplained weight gain. याद रखिएगा जब भी मरीज में हाइपरटेंशन होगा, हाइपरटेंशन के दौरान बॉडी में वाटर रिटेंड करेगा, और जब बॉडी में वाटर रिटेंड करेगा तो मरीज के अंदर क्या हो जाएगा? वजन बढ़ जाएगा। अरे स्किन के ऊपर जल्दी से आंकड़ा लग जाना चाहिए, सेल्फिश नहीं होना मेरे दोस्त, याद रख लेना। यू पी पी एस सी के तमाम वो विद्यार्थी खाली यू पी पी एस सी एग्जाम देकर के खुश नहीं होना है, दुनिया को अपनी औकात दिखानी है और हमारे अंदर क्या टैलेंट है, हमारे अंदर क्या जोश है, क्या जुनून है, ये पूरी दुनिया को पता चलना चाहिए। इस बार नॉर्सेट को नस्ते नाबूद करके तो रुकना नहीं है, झुकना नहीं है, थकना नहीं है। जी हां, बीस वीक के बाद होने वाला बीस वीक के बाद अगर मरीज में हाइपरटेंशन होता है क्या कहलाएगा? गेस्टेशनल हाइपरटेंशन कहलाएगा। इंपॉर्टेंट चीज देखने को मिलेगी, याद रखिएगा। और gestational sorry pregnancy induced hypertension की क्या देखने को मिलेगी? ड्रग ऑफ चॉइस, सारे बच्चे कमेंट करोगे। अरे ड्रग ऑफ चॉइस क्या देखने को मिलेगी प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन की? अरे बोलो जल्दी से कमेंट फास्ट, कौन सी दवाई दोगे? चार बच्चे तो अच्छे, चार बच्चे अच्छे नहीं बेटा, बच्चे दो ही अच्छे, चार कौन से बच्चे अच्छे? जल्दी से सारे बच्चे कमेंट करेंगे drug of choice in the pregnancy induced hypertension. जैसे ही कमेंट बॉक्स के अंदर नया आंकड़ा लगेगा मेरी इसकी मेरी स्पीड बढ़ जाएगी मेरे दोस्त। जैसे ही आप लोगों स्क्रीन के ऊपर नया आंकड़ा लगा दोगे स्पीड बढ़ जाएगी। प्लीज रिप्लाई। सुमन कुमारी पूछो क्या है? बहुत बढ़िया, कौन सी दवाई दोगे? मिथाइल डोपा, याद रखिएगा कौन सी दवाई दी जाती है? मिथाइल डोपा दी जाती है और लेबेटालोल दी जाती है। कौन सी दोगे? मिथाइल, अरे मिथाइल डोपा दी जाती है और कौन सी दी जाती है? जवाब देना ले बेटा लोल, याद रखिएगा कौन सी दवाई दोगे? लेबेटालोल और मिथाइल डोपा। और अगर आपसे पूछ ले एक्लेम्सिया, अरे एक्लेम्सिया वाली कंडीशन या प्री एक्लेम्सिया वाली कंडीशन होती है, एक्लेम्सिया या प्री एक्लेम्सिया वाली कंडीशन में कौन सी दोगे? M G S O four दी जाती है। कौन सी दी जाती है? M G S O four दी जाती है। याद रखिएगा दवाई कौन सी दोगे? लेबेटालोल दी जाती है। इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। चलेगा, राइट आंसर डी चला मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, जल्दी से लगा दीजिएगा अपने अंदर जोश और जुनून की आग। और सिलेक्शन से कम किसी को भी कुछ भी मंजूर नहीं होना चाहिए मेरे दोस्त, सिलेक्शन से कम हम किसी को भी कुछ भी मंजूर नहीं होना चाहिए। लगा दे आग पानी में जवानी उसे कहते हैं, और छीन ले सिलेक्शन कहानी इसे कहते हैं। सिलेक्शन से काम नहीं काम चलेगा, सिलेक्शन निकाल के लाएंगे, माता पिता के सपनों को साकार करेंगे और दुनिया को दिखा देंगे nursing officer क्या होते हैं और क्या पावर होते हैं उनके पास में। चलेगा, सी में ब्रेडिकार्डिया सर, लिवोडोपा, अरे लिवोडोपा कार्बिडोपा वहां दोगे डियर, लिवोडोपा वहां देते हैं। चलेगा डी, अरे पूरे के पूरे भेजे को तीन सौ साठ डिग्री पे घुमा दूंगा, ये मेरी गारंटी है। पूरे के पूरे भेजे को तीन सौ साठ डिग्री पे घुमा दिया जाता है। इतने कतई जहर वाले क्वेश्चन होते हैं, चिंता मत कीजिएगा। चलेगा, मैक्सिमम बच्चों की गई बेटा भैंस पानी में, एक भी बच्चे का करेक्ट आंसर नहीं है, सिंगल वन पर्सन का जवाब सही नहीं आया। चलेगा, चौक गए मुन्ना बाबू। The nurse interpreted the rhythm strip below from the client bed side monitor is the which of the following. ध्यान से सुने, the nurse interpreted, nurse जब उसको देखेगी the rhythm strip, rhythm की जो स्ट्रिप है वो क्या देखने को मिली है? बिलो देखने को मिली है, यानी नीचे आ गई है। कहां आ गई है? From the client bed side monitor, मरीज के बेड साइड में लगे हुए मॉनिटर के अंदर जब आपने देखा है और बोला रिदम नीचे आ गई है, रिदम नीचे आने का मतलब मरीज में टेकीकार्डिया हो गया। रिदम नीचे आने का मतलब मरीज में क्या हो गया? ट्रेकीकार्डिया हो जाता है। और ट्रेकीकार्डिया कौन सा? Below from the client monitor के अंदर रिदम नीचे आती है तो कंडीशन कहलाती है वेंट्रिकुलर ट्रेकीकार्डिया। अरे मेरे दोस्त, वेंट्रिकुलर ट्रेकीकार्डिया में वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं, और जब वेंट्रिकल के कॉन्ट्रैक्शन बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं ई सी जी कुछ इस प्रकार से नजर आती है। यहां कितनी देखने को मिलती है वेंट्रिकुलर ट्रेकीकार्डिया में सर? डेढ़ सौ से लेकर के ढाई सौ के आसपास डेढ़ सौ से लेकर के ढाई सौ बीट पर मिनट अगर आपका वेंट्रिकल फड़फड़ाने लग जाए, अगर आपका वेंट्रिकल क्या करने लगा है सर, वेंट्रिकल की स्पीड ये देखने को मिली है। अरे वेंट्रिकल की क्या स्पीड देखने को मिली है, जवाब देना है सर डेढ़ सौ से ढाई सौ बीट पर मिनट से हमारा वेंट्रिकल क्या कर रहा है, फड़फड़ा रहा है। देखिएगा आप लोगों को आज ई सी जी का पोस्टमार्टम बहुत ज्यादा देखने को मिलेगा, याद रखिएगा। ये मैंने क्या बना दी है सर, आपने हार्ट के चैम्बर बना दिए। ये राइट एट्रियम होगा, ये राइट वेंट्रिकल होगा, ये लेफ्ट एट्रियम होगा और ये लेफ्ट वेंट्रिकल होगा। याद रखिएगा जब एट्रियम के अंदर कॉन्ट्रेक्शन आता है कौन सी वेव निकलती है, एट्रियम के अंदर कॉन्ट्रेक्शन आता है सर पी वेव देखने को मिलती है। और जब वेंट्रिकल के अंदर कॉन्ट्रेक्शन आता है कौन सी वेव निकलती है, क्यू आर एस निकलती है। और जब वेंट्रिकल क्या हो जाता है, रिलैक्स होता है, तो कौन सी वेव निकलती है, टी वेव। That's clear. ये चीजें देखने को मिलेगी, ध्यान से सुनो वापस से। अब मैंने बोला है मरीज के अंदर क्या है, interpreted the rhythm strip below from the client bed side the monitor which of the following. तो ये अब मैंने जो ई सी जी ड्रॉ की है इसके अंदर ये क्या देखने को मिला है सर, ये क्यू आर एस है। अरे मेरे दोस्त क्यू आर एस इतना फड़फड़ा रहा है, इसका मतलब एबनॉर्मल क्यू आर एस हो गया। अरे इसका मतलब सर नॉर्मली क्यू आर एस कैसा होता है, देखिएगा ये आपकी पी वेव देखने को मिलती है, ये आपकी पी वेव, ये क्यू आर एस और टी, यही तो नॉर्मल ई सी जी है। अरे पी क्यू आर एस और टी ये नॉर्मल ई सी जी है, यानी सर क्यू आर एस तो ऐसा होना चाहिए, क्यू आर एस कॉम्प्लेक्स तो ऐसा होना चाहिए, ऐसा हो गया इसका मतलब एबनॉर्मल है, और एबनॉर्मल है इसका मतलब इसकी हार्ट रेट कितनी हो गई, डेढ़ सौ से ढाई सौ अगर हो जाती है इसे बोला जाता है वी टी। और वी टी दो प्रकार के होते हैं, एक कौन सा देखने को मिलेगा, पल्स लेस वी टी बोला जाता है, और एक पल्स वाला देखने को मिलता है। याद रखिएगा सबसे खतरनाक कौन सा देखने को मिलता है, जवाब दे देना पल्स लेस वी टी। हाथों हाथ मरीज में क्या करना पड़ेगा, डी फेब करना पड़ेगा। हाथों हाथ मरीज में क्या करोगे, डी फेब, कार्डियोवर्जन काम में लोगे, इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। पहला बोल रहा है normal sinus rhythm. Normal sinus rhythm का मतलब ये वाली नॉर्मल साइनस रिदम कहलाती है, नॉर्मल हार्ट रेट होती है, ये नहीं होगा। अरे साइनस टेकीकार्डिया का मतलब मरीज की धड़कन बढ़ने के कारण ई सी जी में आने वाला चेंजेज, तो याद रखिएगा धड़कन बढ़ गई इसका मतलब हार्ट का कॉन्ट्रेक्शन बढ़ गया, और जब हार्ट का कॉन्ट्रेक्शन बढ़ गया, याद रखिएगा जब मरीज के हार्ट का कॉन्ट्रेक्शन बढ़ गया इसका मतलब मरीज में क्या हो जाएगा सर, आर वेव में चेंजेज आता है, हार्ट रेट बढ़ जाने में आर वेव और पी आर इंटरवल में चेंजेज आता है, ये वाली चीज गलत हो गई, राइट आंसर चला जाएगा ventricular tachycardia, right answer C. और लास्ट बोल रहा है वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन, यानी हार्ट तो अब तो ऐसे ऐसे कर रहा है, वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन में हार्ट रेट हो जाएगी ढाई सौ से लेकर के चार सौ बीट पर मिनट, और यहां क्या कर रहा है सर, हार्ट फड़फड़ा रहा है, यानी कुछ ऐसी ई सी जी देखने को मिले तो समझ जाना वेंट्रिकुलर फिब्रिलेशन। तो याद रखिएगा पल्सलेस वी टी और वी एफ वाले मरीज के अंदर इंपॉर्टेंट चीज क्या होगी, तो जवाब देना है सर हमें कार्डियोवर्जन करना पड़ेगा, हमें मरीज के अंदर डी फेब करना पड़ेगा, मरीज को जोर का झटका जोर से लगाना पड़ेगा। अरे हाँ, I clear you clear all clear वाला कंसेप्ट होगा, चिंता मत कीजिएगा, उसे बोला जाता है डी फेब करना, ये इंपॉर्टेंट चीज। राइट आंसर क्या चला, सी। आज की क्लास में मैं पूरी ई सी जी को लपेट लूंगा मेरे दोस्त।
जल्दी से स्क्रीन के ऊपर एक बड़ा आंकड़ा लग जाना चाहिए, तभी मैं ई सी जी की शुरुआत करूंगा। और मैंने आज सोच के आया हूं कि ऐसी ई सी जी पढ़ा के चला जाऊंगा जो आपने कल्पना भी नहीं की होगी। आज तक आप लोगों ने यह नहीं सोचा होगा कि ई सी जी को कोई ऐसे पढ़ा सकता है या ऐसे कोई याद करवा सकता है। गारंटी के साथ, चैलेंज के साथ कह सकता हूं, कोई भी बंदा ई सी जी को उठा करके उसे देख करके डायग्नोस कर लेगा, ये मेरी गारंटी है। ऊपर लिखी हुई हार्ट रेट को रटने की जरूरत नहीं होगी। अभी तक आप लोग क्या करते हो, जैसे मार्केट में ये ई सी जी आती है, यहाँ डायग्नोसिस लिखा होता है एम आई मायोकार्डियल इंफार्क्शन, देख करके बोल देते हो एम आई है। यहाँ लिखी हुई आती है बी पी एम और देख करके बोल देते हो एक सौ चालीस है। यहाँ बोल देते हो इंक्रीज एस टी सेगमेंट, इनको पढ़ने की जरूरत नहीं है। ऐसी ई सी जी पढ़ा दूंगा जो इस लीड को देख करके बोलोगे कि ये वाली चीज हो गई, ये मेरा वादा है। लेकिन वादा तभी निभाऊंगा जब स्क्रीन के ऊपर एक बहुत बेहतरीन आंकड़ा लगेगा। इस आंकड़े के साथ में ये ई सी जी नहीं समझाई जाएगी दोस्तों, क्योंकि एफर्ट्स के अंदर जान लगाई जाती है और जान खाली हवा में नहीं लगा सकते किसी भी हालत में। The nurse identify which clinical indicator parasympathetic domains in the client under the state. Sir तनाव के दौरान मरीज में जब पैरासिम्पैथेटिक डोमाइन, क्योंकि आप खुद आप लोगों की भी कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि अगर कोई बंदा कम समय के अंदर इतना कंटेंट हम तक डिलीवर कर सकता है तो हमारी भी कुछ रेस्पॉन्सिबिलिटी होनी चाहिए। चलेगा। The nurse identify which clinical indicator, nurse कौन से इंडिकेटर को पहचानेगी जो पैरासिम्पैथेटिक फाइबर के in a client under the stress. और क्या देखने को मिला है, parasympathetic nerve fibre in the client under the stress. याद रखिएगा पैरासिम्पैथेटिक लिख दिया, इसका मतलब स्ट्रेस वाला कंसेप्ट नहीं होगा। पहला बोल रहा है constipation, goosebump, excessive epinephrine secretion या इंक्रीज गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल सिक्रेशंस। तो याद रखिएगा अपने autonomous nervous system, autonomous nervous system के अंदर बात करते हैं, दो चीजें आती है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम आता है और दूसरा कौन सा आता है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम आता है। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का मतलब क्या होता है sir, fight and flight, fight and flight वाला कंसेप्ट होता है। इसका मतलब क्या होता है, रेस्ट या नाइट, या बोल सकते हो नाइट और रेस्ट, यानी आराम से, अरे रेस्ट बोलो स्ट्रेस नहीं, रेस्ट के दौरान, तनाव के दौरान कौन सा होगा, ये वाला होगा। करो और मरो वाली स्थिति कहां जाती है, करो या मरो वाली स्थिति आती है सर सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम में क्या देखने को मिलेगा, तो तनाव आराम के दौरान देखने को मिलेगा। यहां याद रखिएगा इंपॉर्टेंट चीज है sympathetic nervous system. Sympathetic nervous system का एग्जांपल सुनिएगा, जैसे कि सर आराम से मौसम चेंज था, ठंडा ठंडा सुहाना मौसम था, शाम को टहलते टहलते गार्डन में ले गए किसी को, आराम से गार्डन में बैठे थे और क्या कर रहे थे, बातें कर रहे थे, नैन मटक्का लोगों से नहीं कर रहे थे क्योंकि नैन मटक्का वाली को ही साथ में ले गए थे। आराम से उसके साथ में बातें चल रही थी, सेल्फी खींच रहे थे, हाथ में आइसक्रीम थी, खा रहे थे। और जिस गार्डन में हम गए थे उसी गार्डन में उसका खली भाई आ गया था, बोले तो जो बॉक्सिंग का काम करता है, जिम विम जाकर के आया था। और जैसे ही वो गार्डन में घुसा, गार्डन में घुसते ही हम दिख गए, और दिख गए तो पीछे क्या हो रहा है, बॉक्सिंग वाला भाई और आगे मैं जूते चप्पल हाथ में और आगे दे दनादन में सौ की स्पीड से भाग रहा हूं, पीछे वो मेरे भाग रहा है। ये वाली चीज क्या कहलाएगी, इसे बोलेंगे sir sympathetic nervous system activate हो गया।
अब क्या हो रहा है, सब पता है कि करो या मरो वाली स्थिति है, या तो क्या करें, या तो उससे लड़ाई करो और या क्या कर ले, भाग ले, फाइट एंड फ्लाइट। फाइट का मतलब अब फाइट तो कैसे कर लूं सर, एक क्विंटल तो उसका वजन है और ये डोले सोले छह फीट की हाइट में चार फीट का बंदा, उसके साथ मैं लड़ाई कैसे कर सकता हूं। तो मैंने भागने का फैसला लिया। दो ही दिमाग में चीजें आई कि या तो भाग ले या लड़ ले। तो मैंने बोला अगर लड़ लिया तो शहीद हो जाएगा और शहीद स्मारक पे यहाँ फोटो लग जाएगी। तो दूसरा फैसला ले लिया, फाइट फाइट, भाग मुन्ना भाग। अब आगे खली की तरह आगे क्या कर रहे हैं, मिल्खा सिंह की तरह भाग रहे हैं हम और पीछे वो भाग रहे हैं। अब यहां देखिएगा आपके अंदर क्या हो जाएगी, बोलो हार्ट रेट क्या हो जाएगी सर, हार्ट रेट बढ़ गई है। अरे मैंने बोला रेस्पिरेटरी रेट, आपने बोला बढ़ गई है। अरे मैंने बोला गूस बम देखने को मिले, आपने बोला इंक्रीज हो गए। अरे मैंने बोला सलाइवा, तो आपने बोला डिक्रीज हो गया। अरे मैंने बोला भूख लगी क्या, आपने बोला मर गई है जिंदगी भर के लिए, भूख खाने की इच्छा ही नहीं है। अरे मैंने बोला यूरिन की इच्छा है क्या, आपने बोला नहीं है। अरे मैंने बोला स्टूल या फीकल कंटेंट पास आउट करने की इच्छा है क्या, आप बोला नहीं है। अरे मैंने बोला प्यास वगैरह लग रही है क्या, थ्रस्ट वगैरह, आपने बोला नहीं है। अरे मैंने बोला तुम्हारी आंखें कैसी है, आपने बोला बहुत मोटी हो गई यानी डायलेट हो गई। अरे क्या देखने को मिली है सर, आंखें बड़ी क्लियर दिख रहा है। मैंने बोला धुंधला दिख रहा, आपने बोला नहीं क्लियर। अरे सर पूरा फ्यूचर दिखने लग गया, अब क्लियर थोड़ी हो गया। अरे पूरा का पूरा फ्यूचर देखने को मिल रहा है। चलेगा ऐश्वर्या चलेगा, बहुत बेटा मौज कर दी, कोई भी ऐसी चीज नहीं, आप ही लोगों के द्वारा दिया गया कंसेप्ट आप ही के पास में डिलीवर किया जा रहा है। अब यहां क्या बोलूंगा, मरीज के अंदर ब्रोंकियल्स क्या देखने को मिलेंगे, अरे फेफड़े बड़े हो गए हैं, क्या ऑक्सीजन भर भर के दे रहे हैं। याद रखिएगा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जब भी एक्टिवेट होता है हार्ट रेट बढ़ जाती है, रेस्पिरेटरी रेट बढ़ जाती है, भूख मर जाती है, यूरिन की इच्छाएं मर जाती है, फीकल कंटेंट मर जाता है। आंखें सर दो किलोमीटर दूरी तक जो आगे ब्रिज बना हुआ है वो पूरा क्लियर दिख रहा है, आंखें डायलेट हो गई है, बहुत अच्छे से काम कर रही है। अरे ब्रोंकस क्या हो गए, फेफड़े मोटे हो गए, भर भर के ऑक्सीजन दे रहे हैं और मुझे बोल रहे हैं तू भाग मुन्ना तू भाग। और यहीं पे पैरासिम्पैथेटिक वाला सुनो, पैरासिम्पैथेटिक का मतलब क्या होता है, रेस्ट के टाइम होता है, रेस्ट के टाइम नींद के टाइम देखने को मिलता है। तो यहाँ हार्ट रेट क्या हो जाती है सर, कम हो जाएगी। अरे यहाँ रेस्पिरेटरी रेट क्या देखने को मिलेगी सर, कम हो जाएगी। यहाँ जी आई के सिक्रेशंस क्या हो जाएंगे, जी I T के सिक्रेशन इंक्रीज हो जाएंगे। अरे यहाँ घूस बम देखने को मिलेगा क्या, नहीं सर घूस बम नहीं देखने को मिलेगा, चलेगा। यहाँ यूरिन की इच्छाएं क्या देखने को मिलेगी, इंक्रीज हो जाएगी सर। यहाँ फीकल कंटेंट क्या देखने को मिलेगा, पास आउट होने की इच्छाएं होगी। यहाँ मरीज को क्या देखने को मिलेगी, भूख लगेगी, एपेटाइट इंक्रीज हो जाएगी। यहाँ क्या बोलोगे सर, मरीज के अंदर क्या बोल सकते हो, मरीज की खाने की इच्छाएं इंक्रीज देखने को मिलेगी, ये वाली चीजें होगी, याद रखिएगा। यहाँ मरीज का ब्लड प्रेशर क्या हो जाएगा सर, नॉर्मल या डाउन रहेगा। यहाँ मरीज का ब्लड प्रेशर क्या देखने को मिलेगा, हाइपरटेंशन हो जाएगा। मरीज में क्या हो जाएगा, हाइपरटेंशन हो जाएगा। या मरीज में हाइपोटेंशन देखने को मिलेगा। अरे करवा देंगे पूजा रोय, चिंता मत करो, जब तीन सौ साठ डिग्री बोला तो पूरा तीन सौ साठ डिग्री पे घुमा के दिखा दूंगा नर्सिंग को, ये मेरा वादा है। और ये वादा सिर्फ आप फील तभी कर पाओगे जब एग्जाम सेंटर पे जाओगे, तो वहां फील करोगे कि क्या चीज होती है। तो याद रखिएगा ये सारी चीजें होती है रेस्ट के टाइम। और आपसे पूछा है पैरासिम्पैथेटिक डोमेन में क्या आएगा, कॉन्स्टिपेशन होगा क्या पैरासिम्पैथेटिक में? नहीं, कॉन्स्टिपेशन तो देखने को मिलता है। Roshan Saini thank you so much dear. Constipation तो होता है सर सिंपैथेटिक के दौरान। अरे गूस बम का मतलब रोते खड़े हो जाना, हाथों के ऊपर जो चेहरे के ऊपर बने हुए बाल खड़े हो जाना, चलेगा, याद रखिएगा। तो ये भी चीज हो जाएगी सर, हमारे रोते खड़े हो जाते हैं, डर लगता है तब। एक्सेसिव एपिनेफ्रिन का सीक्रेशन होगा, एक्सेसिव एपिनेफ्रिन का सीक्रेशन देखने को मिलेगा, लेकिन क्या नहीं होगा sir? Increase G I secretion. Parasympathetic में क्या होगा ये, और ये सारी चीजें कहां देखने को मिलती है? सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में। और जी आई के सीक्रेशन कहां बढ़ जाते हैं? पैरासिम्पैथेटिक में। राइट आंसर क्या चला? डियर। राइट आंसर क्या देखने को मिला? डी। इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा डियर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेगा और जवाब देने की कोशिश कीजिएगा, क्या जवाब रहेगा, क्योंकि आप लोगों ने आपका वादा नहीं निभाया, इसीलिए मैंने क्वेश्चन को स्किप कर दिया मेरे दोस्त। आप लोगों ने आपका वादा नहीं निभाया, इसीलिए मैंने क्वेश्चन को स्किप कर दिया। अगर आंकड़ा लग जाएगा तो वापस से क्वेश्चन को खोल दिया जाएगा, यानी पोस्टमार्टम कर दिया जाएगा। चलेगा। क्वेश्चन ने पूछा है match the following part first and second, पहले और दूसरे पार्ट को मिलान कर लीजिएगा, पहले और दूसरे पार्ट को जल्दी से मैच कीजिएगा। चलेगा चलेगा, क्या देखने को मिलेगा? चलेगा। लाइव वैक्सीन कौन सी होगी? ढूंढो सर, लाइव होगी रूबेला। चलेगा। किल्ड कौन सी होगी? टाइफॉइड, ठीक है साहब। टॉक्सोइड कौन सा होगा? डिप्थीरिया। और एंटीसीरा कौन सा होगा? रेबीज। तो आंसर क्या निकलेगा? दो नंबर, एक नंबर, दो नंबर, एक नंबर, चार नंबर, तीन नंबर। सॉरी, दो नंबर, एक नंबर, चार नंबर, तीन नंबर। राइट आंसर ए निकल आएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। राइट आंसर क्या देखने को मिलेगा? ए। याद रखेगा, लाइव वैक्सीन के लिए मैंने क्या बता दिया? Boy love the crime. Killed vaccine के लिए क्या बता दिया? परी चोर थी दिल्ली में। टॉक्सोइड के लिए क्या बना दिया? तेरा दीवाना बनूंगा। और एंटी सीरा को ही क्या बोला जाता है? इम्यूनोग्लोबुलिन्स बोला जाता है। क्या बोला जाता है? इम्यूनो इम्यूनोग्लोबुलिन्स, इम्यूनोग्लोबुलिन्स नाम दिया जाता है। इंपॉर्टेंट चीज है। क्या बोला जाता है? इम्यूनोग्लोबुलिन्स बोला जाता है, क्योंकि जब भी ई सी जी पढ़ाऊंगा एक बार पढ़ाऊंगा, क्योंकि तीन सौ साठ डिग्री में चीज रिपीट नहीं होती है, और जब आंकड़ा बहुत बड़ा लगेगा तभी पढ़ा पाऊंगा, वरना मेरी उम्मीद ऐसी नहीं है डियर, क्योंकि सेशन के अंदर जान लगानी होती है तो बराबर एफर्ट्स आपके भी देखने को मिलने चाहिए। राइट आंसर क्या देखने को मिलेगा? डी। सर ये टॉक्सोइड क्या होता है? तो टॉक्सोइड का कंसेप्ट देखने को मिलेगा। टॉक्सोइड किसी भी बैक्टीरिया की सेल वॉल से रिलीज होते हैं। ये क्या रिलीज होगा? बैक्टीरिया बैक्टीरिया की सेल वॉल से रिलीज होने वाला एक्सोटॉक्सिन देखने को मिलता है, जो कौन कौन से होते हैं जवाब देना। तेरा दीवाना बनूंगा यानी बोटुलिनम होगा, टिटनस होगा और ये वाली चीज देखने को मिलेगी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर ए होगा, बी, सी और डी नहीं देखने को मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा डियर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये देखने को मिलेगा, Which of the following would the nurse identify a classical sign of the P I H? भैया जी पीआईएच का अंदर क्या देखने को मिलेगा? Suman Chauhan, boy love the crime, परी चोर थी दिल्ली में और तेरा दीवाना बनूंगा, ये तीन कंसेप्ट मैंने अच्छे से एक वीडियो डाल रखा है वैक्सीनेशन का, उसमें लिखवा रखे हैं, चलेगा। Which of the following would the nurse identify as the classical sign of the P I H? अरे P I H का क्लासिकल साइन यानी स्पेसिफिक जो क्या देखने को मिलेगा, स्किन के ऊपर लगने ही वाला एक और नया आंकड़ा चलेगा, लगा दीजिएगा जल्दी से, रुकना नहीं है, झुकना नहीं है, थकना नहीं है, दुनिया को दिखाना है आपका और तीन सौ साठ डिग्री का पावर की क्या कंसेप्ट को कैसे घुमाया जाता है। और जो बच्चा खुद को तीन सौ साठ डिग्री में स्टेबल कर लेगा वही मैदान जीत के लाएगा, क्योंकि सभी सब्जेक्ट को एक साथ में डील करना बहुत बड़ा टास्क होता है। और जब इस टास्क के साथ में खेलते हो तभी एग्जाम हॉल में जाकर के वहां एग्जाम की खोपड़ी में छेद करके आओगे। तो याद रखिएगा, खुद के टैलेंट पे कभी शक मत कीजिएगा, आप में बहुत ज्यादा टैलेंट है, आपके अंदर जितना आप सोचते हो उससे ज्यादा टैलेंट देखने को मिलता है। P I H pregnancy induced hypertension में मैक्सिमम बच्चों की गई भैंस पानी में। Oedema of the feet and ankle, अरे पैरों में और हाथों के अंदर क्या देखने को मिला है? पैरों और एंकल जॉइंट के अंदर एडिमा आ जाना पीआईएच को इंडिकेट करता है। नहीं सर, जब बॉडी में वाटर रिटेंशन करता है, जब बॉडी में क्या देखने को मिलेगा, वाटर का रिटेंशन होता है, जब बॉडी में वाटर का रिटेंशन होता है उसके कारण मरीज की लोअर बॉडी पार्ट में क्या देखने को मिलता है, एडिमा। उसके कारण क्या देखने को मिलता है, लोअर बॉडी पार्ट में एडिमा देखने को मिलता है। लोअर बॉडी पार्ट में क्या देखने को मिलता है सर, एडिमा देखने को मिलता है। क्लियर हो गया, गलत है। Weight gain of the one L B S per week, अरे मेरे दोस्त एल एक एल बी एस तक क्या देखने को मिले अगर वजन बढ़ता है तो ये वाली चीज एबनॉर्मल नहीं होती है, याद रखिएगा ये नॉर्मल फाइंडिंग है। एक एल बी एस वजन बढ़ने का मतलब कितना बढ़ गया, अरे sir one L B S is equal to क्या होगा, वन एल बी एस चार सौ चौपन ग्राम। और अगर आपसे पूछे मोर देन पाँच सौ ग्राम, अगर पाँच सौ ग्राम से ज्यादा पर वीक बढ़ता है ये एबनॉर्मलिटी कहलाती है। ये क्या कहलाएगा सर, एबनॉर्मलिटी कहलाएगा। ये तो एबनॉर्मलिटी है ही नहीं, ये तो नॉर्मल फाइंडिंग है। नेक्स्ट बोल रहा है अर्ली मॉर्निंग हेडेक, सुबह सुबह उठने से सर दर्द होना तो कई कारण हो सकते हैं। भाभी जी ने देर रात तक बहुत ज्यादा टीवी देखी होंगी, सीरियल देखे होंगे, तारक मेहता का उल्टा चश्मा देखा होगा या I P L का मैच देखा होगा, तो सुबह सुबह सर दर्द हो रहा है नींद के कारण या कुछ भी कारण हो सकता है, लेकिन पीआईएच का क्लासिकल साइन में काउंट नहीं करेंगे। हाँ, हाइपरटेंशन वाले मरीज के अंदर हेडेक जरूर होता है, लेकिन यह नहीं होता है कि सुबह सुबह उठते ही देखने को मिलेगा। याद रखिएगा सबसे इंपॉर्टेंट चीज होगी oedema of the hand and face. Oedema कहां देखने को मिलेगा सर, हैंड एंड फेस, हाथों और चेहरे वाले हिस्से में। और चेहरे वाले हिस्से में इंपॉर्टेंट कहां देखने को मिलेगा, तो जवाब देना सराउंडिंग कहां देखने को मिलेगा dear? Surrounding the orbital cavity. कहां देखने को मिलेगा? ऑर्बिटल कैविटी के आसपास। अगर मरीज के अंदर क्या देखने को मिले? ऑर्बिटल कैविटी के आसपास, यानी आंखों के चारों तरफ अगर मरीज में एडिमा देखने को मिलता है, इस चीज को क्या बोला जाता है? पेपिल एडिमा भी बोल सकते हो। पेपिल एडिमा क्या होता है? कमेंट कीजिएगा। सारे के सारे बच्चे टुकर टुकर ना देखें बेटा, सेशन के अंदर जान लगा दे, कमेंट की स्पीड बढ़ेगी तभी कॉन्फिडेंस बढ़ पाएगा, वरना कॉन्फिडेंस गिर जाता है डियर। क्योंकि आप लोग ही हमारी उम्मीद हो, आप लोग ही हमारा कॉन्फिडेंस, और ये लेरिंग्स की बैंड बजाई जाती है तो आप लोगों के प्यार के पीछे बजाई जाती है। क्लियर हो गया? तो याद रखिएगा, जैसा कमेंट बॉक्स को राफेल की तरह उड़ाओगे, मैं अपने सेशन में जान लगा दूंगा, इतना कंटेंट देके चला जाऊंगा जो आप किसी भी गाइड के अंदर, किसी भी बुक में नहीं ढूंढ सकते और आपने कल्पना नहीं की होगी, इतने ईजी वे में रिप्रेजेंट कर दूंगा। क्योंकि मैंने बोला था ई सी जी को ऐसा रिप्रेजेंट कर जाऊंगा कि सोचा भी नहीं होगा कि ऐसे भी ई सी जी क्यों पढ़ सकते हैं, बिना रटे ई सी जी को कैसे समझा जाता था। ये विचार है आज की क्लास के अंदर, और उम्मीद है अभी उस आंकड़े को छू लोगे आप लोग, और जैसे ही छुओगे स्किप किए हुए क्वेश्चन पे वापस से ले जाऊंगा और सेशन को बेहतरीन बना दूंगा। चलेगा, याद रखिएगा ऑर्बिटल कैविटी के आसपास एडिमा देखने को मिलता है, ये क्लासिकल साइन के अंदर काउंट होता है पी I H के मरीज में। प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन जो बीस वीक से बाद देखने को मिलता है। क्लियर हो गया? पहले वाली कंडीशन अलग होती है, देखने को मिलेगी। बहुत बढ़िया। पेपिल एडिमा किसमें देखने को मिलता है? जिसमें आई सी पी का कंसेप्ट होता है, पेपिल एडिमा का कंसेप्ट देखने को मिलता है। बहुत बढ़िया पूनम। चलेगा, राइट आंसर ए देखने को मिला। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। चलेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने। अरे अगर पूरी ही बॉडी में स्वेलिंग आ जानी है, एनासार्का कहलाता है। पूरे के पूरे शरीर में स्वेलिंग देखने को मिले, क्या बोला जाएगा सर? एनासार्का। पूरे के पूरे बॉडी में एडिमा कब देखने को मिलता है? तो जवाब क्या देखने को मिलेगा? अरे पूरे के पूरे पूरे के पूरे शरीर में एडिमा कब देखने को मिलता है मेरे दोस्त? तो जवाब क्या देखने को मिलेगा सर? पूरे के पूरे बॉडी में जब मरीज में क्रोनिक रीनल फेलियर का कंसेप्ट होता है, जब हमारी किडनी फेल हो जाती है, शरीर से बॉडी से पानी को बाहर नहीं निकालती, हमारे शरीर में सोजन आ जाती है पूरे ही पूरे शरीर में, और उसे क्या बोला जाता है? एनासार्का। एनासार्का। चलेगा, हिमांशु देखेंगे बेटा, वापस से चलेंगे तो पोस्टमार्टम करेंगे, और खाली एक वो स्टेप नहीं पढ़ाऊंगा, पूरा टॉपिक पढ़ाने वाला हूं आधे घंटे के आसपास। क्लियर है? तो जल्दी से एक आंकड़ा लगा दीजिएगा ताकि मेरे दिल को भी सेटिस्फेक्शन होगा कि जो क्वेश्चन लेके आया हूं और वो क्वेश्चन मुझे स्किप करना पड़ा था, लेकिन अगर आप लोगों ने वो छू दिया आंकड़ा तो वापस से पहुंचा दूंगा वहां। A woman who deliver a healthy baby six hour ago tell the nurse that she is a having a cramp in her leg. अरे एक बहन जी है जिन्होंने छह घंटे पहले एक बच्चे को जन्म दिया और अभी उनके पैरों में क्रैम्प आ रहे हैं। Upon a further assessment, upon a further assessment the nurse identify leg pain. जब असेसमेंट के दौरान पता चला कि पैर में दर्द होता है और कब होता है, डोर्सीफ्लेक्शन के दौरान। याद रखिएगा, जिन्होंने छह घंटे पहले बच्चे को डिलीवर किया, अब वो बोल रही है मेरे पैरों में क्रैम्प आ रहे हैं, तो क्रैम्प आने की रीजन क्या था कि इलेक्ट्रोलाइट इंबैलेंस के कारण हो सकता है। लेकिन एग्जामिनर ने पता करने के लिए उन बहन जी को बोला कि आपका जो पैर है आपका जो पैर है इसे पैर का एक मूवमेंट करवाइएगा, कौन सा, बॉडी की तरफ, यानी बॉडी की तरफ आपके मूवमेंट करवाना, इसे बोलते हैं डोर्सी फ्लेक्शन। क्या बोला जाता है सर? डोर्सी फ्लेक्शन नाम दिया जाता है। और डोर्सी फ्लेक्शन के दौरान अगर पेन होता है, और पेन कहां होता है सर? यहां काफ मसल में होता है, इसे नाम दिया जाता है होमान साइन। नाम क्या दोगे सर? इसे होमान साइन बोला जाता है। Homan sign is a classical features of the deep vein thrombophlebitis. अरे होमान साइन किसका साइन देखने को मिलेगा तो जवाब देना सर डी वी टी। और डी पी टी वाले मरीज के अंदर क्यों हो गया डी वी टी? क्योंकि सर बहन जी बेड पे हैं और काफी टाइम से क्या पता बेड पे होंगे तो खून वहां जमना शुरू हो गया। और डीप वेन, डीप का मतलब गहरी अंदर की वेन में अगर क्या देखने को मिलता है, जी हाँ, अगर ऐसा ही कुछ लगा आंकड़ा तो जरूर ऐसे ही समझा के चला जाऊंगा, याद रखिएगा। अब डी वी टी वाला मरीज हो गया तो इसे क्या करवाना है? रेस्ट करवानी है, इंपॉर्टेंट चीज है। और रेस्ट क्या हो सकता है? अगर ये डी वी टी यहां से डिसलोकेटेड हो गया, डीप वेन में जो थ्रोम्बस बन गया, ये देखिएगा ये थ्रोम्बस यहां पड़ा है तब तक तो ठीक है, अगर यहां से डिटेच हो गया तो डी वी टी का मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन क्या होता है? अरे डी वी टी का मोस्ट कॉमन कॉम्प्लिकेशन अगर आपसे पूछा जाएगा तो क्या देखने को मिलेगा? पल्मोनरी, क्या बोलोगे? Pulmonary embolism. क्या बोला जाएगा? पल्मोनरी एम्बोलिज्म देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा? Pulmonary embolism is a most common complication of the deep vein thrombophlebitis. Pulmonary embolism क्या होता है? मोस्ट कॉमन पल्मोनरी एम्बोलिज्म का मतलब वहां से उड़ता उड़ता जाकर के कहां फंस गया? हमारे लंग्स में फंस गया, और वहां मरीज में दिक्कत करके मरीज की क्या करवा सकता है? मौत करवा सकता है। मरीज की क्या करवा सकता है? मौत। अगर याद रखिएगा पल्मोनरी एम्बोलिज्म वाले मरीज को दी जाने वाली पोजीशन का नाम है डूरेंट पोजीशन। अरे कौन सी दोगे मेरे दोस्त? तो जवाब दे देना लेफ्ट। अरे कौन सी दोगे? लेफ्ट ट्रेंडलनबर्ग, ट्रेंडलनबर्ग नाम की पोजीशन दी जाती है। अरे कौन सी पोजीशन दोगे? जवाब देना है। जब पल्मोनरी एम्बोलिज्म वाले एक मरीज को बचाने के लिए लेफ्ट ट्रेंडलनबर्ग यानी लेफ्ट साइड में हेड को डाउन कर देंगे ताकि राइट एट्रियम के अंदर उस चीज को स्केप किया जा सके, यानी उस चीज को राइट एट्रियम में हम स्केप करके रोकना चाहते हैं। क्लियर हो गया। अब आपसे बोल रहा है tell the woman to massage the area, भाभी जी को बोल दो उस एरिया को मसाज करे, कॉन्ट्रा इंडिकेट। अगर आप लोगों ने उस चीज को मसाज कर दिया मरीज के अंदर हाथों हाथ डिसलोकेटेड हो जाएगा। चलेगा, याद रखिएगा मैंने क्या बोला, tell the woman to massage the area. अगर उस चीज को मसाज कर दिया ये थ्रोम्बस यहां से डिटेच होगा और किस में कन्वर्ट हो जाएगा? पल्मोनरी एम्बोलिज्म में, और मरीज की मौत हो जाएगी। तो ये चीज तो बराबर गलत है। दूसरा बोल रहा है apply the warm compression, warm compression is also contraindicate in the D V T. अरे गरम गरम मसाज लगाओगे वेजो डायलेशन होगा, ये लिक्विफाई होगा और यहां से डिटेच हो जाएगा। अरे गर्म चीज लगाओगे तो लिक्विफाई होगा जरूर होगा और वेजो डायलेशन होगा जरूर होगा, ये चीज यहां से डिटेच होती हुई कहां पहुंच जाएगी? फेफड़े में, मरीज मर जाएगा। तो दूसरा ऑप्शन भी गलत, पहला ऑप्शन भी गलत। तीसरा बोल रहा है instruct the woman on the how to do the ankle pump. अरे उसे बोला जा रहा है कि ऐसा क्या करें कि एंकल का ब्लड को पंप किया जा सके। ऐसा कोई इंस्ट्रक्शन नहीं देना है कि वो अपने लोअर बॉडी पार्ट के जमे हुए ब्लड को ऊपर की तरफ पंप करें।
ऐसा कंसेप्ट उसने लगाया, अपना क्या हो जाएगा, डिटेचमेंट हो जाएगा। याद रखिएगा क्या देखने को मिलेगा, बहुत बढ़िया, पल्मोनरी एम्बोलिज्म होगा। और अगर ये चीज कर दी वापस से नीचे के लोअर बॉडी पार्ट को ऊपर की तरफ पंप करने का मतलब कंप्रेशन करो, और कंप्रेशन कर दिया तो डिटेचमेंट हो जाएगा, ये भी चीज गलत होगी। तो राइट आंसर क्या चला जाएगा सर, हाथों हाथ डॉक्टर साहब को इन्फॉर्म करो, फिजिशियन को, और फिजिशियन को इन्फॉर्म करने के बाद प्रायोरिटी किसको देनी है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म को प्रिवेंट करने की कोशिश करना है। और मरीज को पोजीशन कौन सी दोगे, तो जवाब देना ये वाली पोजीशन दी जाती है। और लेफ्ट कौन सी दोगे, लेफ्ट वाली देंगे। लेफ्ट क्यों देना है, क्योंकि लेफ्ट साइड में ब्लड को स्केप करना चाहते हैं, लेफ्ट साइड में उसे क्या रोकना चाहते हैं सर, लेफ्ट एट्रियम के अंदर। याद रखिएगा लेफ्ट एट्रियम के अंदर उस चीज को क्या करना चाहते हैं, स्केप करना चाहते हैं। लेफ्ट ट्रेंडलनबर्ग पोजीशन दी जाती है और इसी पोजीशन को मैंने नाम क्या दिया था, डुरेंट पोजीशन। और याद रखिएगा अगर आपको डी वी टी वाले मरीज के अंदर क्या हो गया, पल्मोनरी एम्बोलिज्म, पल्मोनरी एम्बोलिज्म वाले मरीज के अंदर काम में लिया जाने वाले कैथेटर का नाम है फोगेट्री कैथेटर। क्या बोला जाएगा, फोगेट्री कैथेटर काम में लिया जाता है। किसमें, फोगेट्री कैथेटर काम में लिया जाता है किस मरीज के अंदर, तो जवाब देना है पल्मोनरी। किसमें बोलोगे, पल्मोनरी एम्बोलिज्म। पल्मोनरी एम्बोलिज्म वाले मरीज के अंदर एक बहुत लंबा सा कैथेटर होता है, अभी बता दूंगा कैसा होगा डियर। याद रखिएगा मान लो ये कोई एक कैथेटर है, ये इतना बड़ा, अरे ढंग से बन जा बेटा, ये लो ये लो ये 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 इतना बड़ा एक कैथेटर बना दिया, और इसके आगे अगर बलून इतना बड़ा कोई कैथेटर नजर आता है तो नाम दे देना फोगेट्री कैथेटर। ये वाला कैथेटर क्या कहलाता है, फोगेट्री कैथेटर कहलाता है। जो इंपॉर्टेंट चीज है, पल्मोनरी एम्बोलिज्म दो हज़ार सत्रह पूछा हुआ, एम्स दिल्ली का क्वेश्चन है डियर, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट चीज है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या चला, डी। इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ध्यान से पढ़ते हुए जवाब देना है, कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए किसी भी बच्चे के सामने। रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास में चलकर समंदर भी आएगा, थक कर ना बैठ ए मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मजा भी आएगा। तो डेफिनेटली मंजिल मिलेगी दोस्तों, और मंजिल उसी को मिलती है जिसके सपनों में जान होती है। जमी पे बैठ के आसमान देखने की जरूरत नहीं होती है। याद रखिएगा खुले आसमान में उड़ना है, अपने परों को फैलाना है और अपने सपनों को साकार करना है। घर पे बैठे रहोगे, टुकर टुकर करते रहोगे, बिना पढ़े बड़े बड़े सपने देखोगे कि ये भगवान वो मेरे को मिल जाए तो मजा आ जाए, एक अच्छी सी गाड़ी मिल जाए तो मजा आ जाए, एम्स में नौकरी लग जाए तो मजा आ जाए, वो वाली लड़की से शादी हो जाए तो मजा आ जाए। तो कुछ भी नहीं होगा, मजा नहीं, सजा ही सजा रहेगी। और कुछ एफर्ट्स लगाओगे, खुद के अंदर कुछ काबिलियत डेवलप करोगे तो सारी चीजें मिलेगी। तो इसीलिए बोलते हैं सिलेक्शन को मजबूत कीजिएगा, सिलेक्शन ही आपके सारे रास्ते खोलेगा। याद रखिएगा ये एक ही चाबी है जो सारे के सारे रास्ते खोल देगी, सारे के सारे दुनिया के ताले खुल जाते हैं सिलेक्शन से। क्लियर हो गया? तो किसी को भी पसंद करते हो, किसी भी चीज को पाना चाहते हो तो उससे पहले सिलेक्शन लीजिएगा। सिलेक्शन लोगे तो सारी चीजें पीछे पीछे चली आएगी, टुकर टुकर करती हुई।
क्वेश्चन ने पूछा a client is experiencing a traumatic brain injury. अरे मरीज क्या कर रहा है, मरीज ने बोला कि ट्रॉमेटिक यानी ट्रॉमा हो गया, ब्रेन इंजरी हो गई। Which finding identify by the nurse indicate the damage. Nurse ने देखा है डैमेज हो गया to the upper motor neuron, और डैमेज क्या हो गया, अपर मोटार न्यूरॉन। अरे न्यूरॉन के अपर मोटार का डैमेज हो जाने के कारण क्या देखने को मिलेगा, अरे फोगेट्री कैथेटर काम में लिया जाता है, वो इस एयर एम्बोलिज्म को स्केप करके बॉडी से बाहर निकाल देगा। एयर एम्बोलिज्म चलेगा, एयर एम्बोलिज्म वाली कंडीशन में चलेगा। एयर एम्बोलिज्म में भी लेफ्ट लेफ्ट साइड ही देनी है डियर, लेफ्ट ट्रेंडलनबर्ग देंगे, एयर को वहीं पे स्केप करने की कोशिश करेंगे। क्लियर हो गया, thank you so much Aishwarya, thank you so much. चलेगा, जवाब दीजिएगा इसका क्या देखने को मिलेगा। फटाक से स्क्रीन के ऊपर नया आंकड़ा लगाएगा, फिर ई सी जी का पोस्टमार्टम शुरू कर रहा हूं। चलेगा, मुझे पता है कई बच्चे वेट कर रहे हैं इस चीज का, जल्दी से। मैंने क्या बोला, अपर मोटार न्यूरॉन याद रखिएगा, आपके फ्रंटल लोब में एक सेल पाई जाती है जिसका नाम होता है बेज सेल। अरे एक फ्रंटल पार्ट में सेल पाई जाती है जिसका नाम है बेज सेल बोला जाता है, इंपॉर्टेंट चीज है। कहां पाई जाती है, फ्रंटल लोब में पाई जाती है। अब इसके चीज क्या देखने को मिलेगी, एक होता है अपर लोब, एक देखने को मिलता है सर अपर लोब और दूसरा होता है लोअर लोब। एक होता है अपर लोब और दूसरा होता है lower lobe. Upper lobe supply करता है लोअर बॉडी पार्ट को, अपर किसे करेगा तो जवाब देना है सर लोअर बॉडी पार्ट को सप्लाई करता है। और अगर आपसे एग्जामिनर पूछ ले लोअर लोब किसे करता है तो जवाब देना अपर बॉडी पार्ट को। किसे करता है, अपर बॉडी पार्ट को। अपर बॉडी पार्ट को सप्लाई का सिस्टम किसका होता है, नर्व फाइबर का, तो लोअर लोब को। और अपर में डैमेज हो गया तो लोअर बॉडी बिगड़ जाएगी, और लोअर में डैमेज हो गया तो अपर बॉडी बिगड़ जाएगी। रेस्पॉन्सिबल देख लीजिएगा। और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपका क्या डैमेज हो गया sir, upper motor neuron damage हो गया। इसका मतलब सिग्नल कहां के गड़बड़ा गए, लोअर बॉडी पार्ट के। पहला देखो absence of the reflex, body के क्या रिफ्लेक्स एब्सेंट हो जाएंगे, नहीं होंगे। क्या बॉडी के रिफ्लेक्स एब्सेंट हो जाएंगे, नहीं देखने को मिलेगा, गलत हो गया। फ्लैसिड मसल्स, फ्लैसिड का मतलब मसल्स में कोई स्मूथनेस नहीं है, पूरी की पूरी बॉडी की ढीली ढाली मसल्स देखने को मिली है, ये गलत है। और ये ट्रोसियोर साउंड का क्या होता है, तो एक होता है चौवस्टिक और दूसरा होता है ट्रोसियोर। अरे सर चौवस्टिक और ट्रोसियोर देखने को मिलता है हाइपोकैल्सीमिया में। कहां देखने को मिलेगा, हाइपोकैल्सीमिया वाले मरीज में देखा जाता है। कहां देखा जाता है, हाइपोकैल्सीमिया में। चलेगा, अब क्या देखने को मिलेगा, याद रखिएगा हाइपोकैल्सीमिया वाले मरीज में क्या होता है, कार्पोपेडल स्पाज्म देखने को मिलेगा। क्या देखने को मिलेगा मेरे दोस्त, carpopedal spasm, carpopedal spasm देखने को मिलता है। कार्पोपेडल स्पाज्म का कंसेप्ट का मतलब क्या हो गया, जब भी मरीज के अंदर जब भी मरीज के अंदर लेस देन आठ पॉइंट पाँच से लेकर के साढ़े आठ से कम हो जाना हाइपो कहलाएगा, और दस पॉइंट एक से ज्यादा हो जाना हाइपर कैल्सीमिया कहलाता है। यहां क्या हो रहा है सर, हम मरीज के अंदर बी पी कप को अप्लाई करेंगे। बी पी कप को कहां तक पहुंचाओगे, systolic blood pressure plus twenty M M of H G के ऊपर होल्ड करना है। जब होल्ड करोगे तो मरीज में क्या देखने को मिलेगा, रोटेशन। क्या देखने को मिलेगा, rotation and flexion of the hand, rotation and flexion of the wrist बोल दो या हैंड बोल दो। मरीज के अंदर क्या होगा, बी पी कप को अप्लाई करके आपने सिस्टोलिक तक चढ़ा दिया और वहां जब रोक दिया तो कंडीशन क्या होगी, प्रोट्यूज होकर के घूम जाएगी। मुकेश चिंता मत कर बेटा, सबको घुमा देंगे।
सभी नर्सिंग के सब्जेक्ट को नस्ते नाबूद करवाया जाता है तीन सौ साठ डिग्री में। जो बच्चे जुड़े हुए हैं उन्होंने फील किया होगा। निशा वेट कीजिएगा, एन एम की क्लास जल्दी मिलेगी। जो पहले मैंने चार क्लासें ले रखी है उन्हें अभी कैरी ऑन करें और तीन सौ साठ डिग्री में अपने भरपूर एफर्ट्स को लगाएगा। एन एम की जब भी क्लास लेकर के आऊंगा बहुत बेहतरीन लेकर के आऊंगा, जो आपने कल्पना भी नहीं की होगी। क्लियर हो गया? चलेगा। तो या ट्रोसियोर साइन भी नहीं होगा, इससे बोला जाता है बेबिंस्की रिफ्लेक्स या बेबिंस्की रेस्पॉन्स। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है डी। बेबिंस्की का कंसेप्ट क्या देखने को मिलेगा, ध्यान से देखिएगा, ये इंपॉर्टेंट चीज बता देता हूं। बेबिंस्की रिफ्लेक्स सर ये मरीज के अंदर क्या देखने को मिला है? अगर किसी भी मरीज के अंदर ये बना दिया भैया जी, अरे ये वाला कंसेप्ट बना दिया, ये मरीज का पैर वाला कंसेप्ट देखने को मिलता है। ये ये देखिएगा, किसी भी मरीज का मैंने पैर बना दिया। बेबिंस्की रिफ्लेक्स के अंदर आपको क्या करना है, एक स्टिमुलेशन को स्टार्ट करना है यहां से। याद रखिएगा पैर के अंदर नीचे एक पोर्शन से स्टार्ट करना है, लेटरल साइड से मूवमेंट कराते हुए ऊपर तक पहुंचना है। याद रखिएगा यहां से कोई एक ब्लंट स्टिमुलेशन को लेना है और उसे कहां पहुंचाना है सर, लेटरल साइड से आपको पहुंचना है एट the toe, और कहां पहुंचना है, टो तक पहुंचना है। जब ऐसी कंडीशन में पैर को ऐसे लोगे और उस मरीज में क्या देखने को मिले, अगर sir fanning of the finger, finger दूर दूर चली जाए, फेइंग ऑफ the finger और dorsiflexion of the toe is देखने को मिले। मैंने क्या बोला, एक्सटेंशन या fanning of the finger. Fanning finger का मतलब क्या हो गया, चलेगा लिखो फेइंग ऑफ फिंगर देखने को मिलती है, fanning of finger and dorsiflexion and dorsiflexion देखने को मिलता है। ये वाली चीज कहलाती है बेबिंस्की रिफ्लेक्स। क्या कहलाएगी सर, बेबिंस्की रिफ्लेक्स बोला जाता है। और ये नॉर्मली किस में होता है, लेस देन वन ईयर के चाइल्ड में, एक साल से छोटे बच्चे में क्या बोलोगे सर, ये नॉर्मल फाइंडिंग होगी। बट बट यहां क्या लिखोगे, but more than but more than two years, दो साल के बाद ये क्या होता है, ऑलवेज एबनॉर्मल। ये क्या होता है, ऑलवेज एबनॉर्मल काउंट होता है। और एबनॉर्मल के अंदर किसको रेस्पॉन्सिबल माना जाता है, नर्वस सिस्टम में गड़बड़ी। तो सर एडल्ट के अंदर क्या होना चाहिए, अगर एडल्ट में बोल देते हो या एडल्ट में नॉर्मली क्या देखने को मिलना चाहिए, तो जवाब जाएगा grasp. Grasp the item, item को क्या कर दो, ग्राफ्स कर लो। या यहां क्या बोलोगे, प्लांटर फ्लेक्शन होना चाहिए, या यहां क्या बोलोगे, प्लांटर फ्लेक्शन होना चाहिए, या क्या बोलोगे, डाउनवर्ड मूवमेंट होना चाहिए। सारी चीजें यही देखने को मिलती है। कहने का मतलब अब मेरी फिंगर्स को देखेगा, ये आपको क्या मानना है, मरीज का सोल बना रहा हूं, ये मेरा वाला हाथ मरीज का सोल रहेगा। रिंकी गुप्ता, विशाली क्या पैर लेके आए हो, बहुत बढ़िया। ये मरीज का सोल है। याद रखिएगा छोटे बच्चे में जब स्टिमुलेशन को यहां से स्टार्ट करोगे, लेटरल साइड से ऊपर की तरफ पहुंचते पहुंचते यहां पहुंचोगे, जैसे जैसे पैर के अंदर गुदगुदी होगी, बच्चा अपनी अंगुलियों को क्या कर लेगा, दूर कर लेगा, और अपने टोइज को, टोइज को यानी ग्रेट टो, बड़ा वाला अंगूठा, उसे दूर कर लेगा। ऐसी चीज होती है, उसे बोला जाता है सर बेबिंस्की रिफ्लेक्स, उसे बोला जाता है बेबिंस्की रिफ्लेक्स। लेकिन ये चीज कब तक होती है, एक साल तक होनी चाहिए, एक साल तक होती है नॉर्मल फाइंडिंग। लेकिन जब यही चीज दो साल के बाद क्या होनी चाहिए, अगर मेरे अंदर आपके अंदर ऐसी चीज करोगे, आप क्या कर लोगे, उसे पकड़ लोगे। याद रखिएगा अपने पैर के अंदर जो भी बैठे हैं, रूम पार्टनर को बोलना, घर वालों को बोलना कि मेरे पैर के अंदर गुदगुदी कीजिएगा। जब आपके पैर के अंदर ऐसे करेंगे, आप उस चीज को अपने अंगूठे से, अंगुलियों से पकड़ लोगे। ये चीज तो कहलाती है नॉर्मल फाइंडिंग, पकड़ लेना नॉर्मल फाइंडिंग।
लेकिन जब आपके अंदर ऐसा करे और आप भी अपनी अंगुलियों को और अंगूठे को बॉडी की तरफ फैला लोगे, इसका मतलब आपके अपर मोटर न्यूरॉन डैमेज है। अगर आपके अंदर भी आप भी ऐसे करोगे, ये चीज कहलाएगी। चलेगा, याद रखिएगा जब इस प्रकार से करोगे और आपके अंदर भी अपर मोटार न्यूरॉन अगर डैमेज है तो बेबिंस्की आएगा, और बेबिंस्की नहीं आता इसका मतलब नॉर्मल फाइंडिंग है। चेक कर लीजिएगा आपके अंदर क्या देखने को मिलेगा, और राइट आंसर इसका क्या चला जाएगा, अपर मोटार न्यूरॉन डैमेज के कारण मरीज में देखने को मिलता है बेबिंस्की रेस्पॉन्स। बेबिंस्की रेस्पॉन्स एक साल होता है, लेकिन दो साल के बाद ऑलवेज एबनॉर्मल। दो साल के बाद किसी भी उम्र में देखने को मिले एबनॉर्मल है, चाहे बूढ़े हो चाहे जवान हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा भैया जी, चलेगा, हो गया डैमेज, अरे सही करो, क्यों हो गया डैमेज। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन ने पूछा है least name of the infection hepatitis, चलिए latest name of the infectious hepatitis, जल्दी से जवाब दीजिएगा तभी तो बोल पाओगे पड़ोसी को कि तू जलन बरकरार रखना, हम जलवे बरकरार रखेंगे। अरे तू हमसे जल, अरे तू जल, लेकिन हम ना रुकने वाले, ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या खाक मजा है जीने में। बड़े बड़े तूफान थम जाते हैं जब आग लगी हो सीने में। अपने सीने में सिलेक्शन की आग लगाएगा और इस प्रकार से लगाएगा कि वो बिना सिलेक्शन बुझनी नहीं चाहिए, वो बिना सिलेक्शन बुझनी नहीं चाहिए। Thank you so much all of you dear. चलेगा, यहां क्या जवाब चला जाएगा, latest name of the infectious hepatitis. याद रखिएगा हेपेटाइटिस कितने होते हैं, आपका जवाब होगा सर ए होता है, बी होता है, सी होता है, डी होता है, ई होता है। बहुत बढ़िया, ए बी सी डी तो आती है हमें सर। ए बी सी डी का मतलब क्या हो गया, A B C D alphabet तो आते हैं। इन्फेक्शियस हेपेटाइटिस को बोला जाता है hepatitis A, right answer A चला जाएगा। इंडिया के अंदर सबसे ज्यादा पाया जाने वाला हेपेटाइटिस, और किसमें बोल रहा हूं, चिल्ड्रंस में। याद रखिएगा इंडिया में भारत के बच्चों में पाया जाने वाला मुख्यतः हेपेटाइटिस ए होता है। हेपेटाइटिस बी को क्या बोला जाता है, ये सारे आर एन ए से होते हैं, ये सारे किससे देखने को मिलेंगे, आर एन ए वायरस होता है। याद रखिएगा ये सारे आर एन ए वायरस होता है, एक्सेप्ट ये हेपेटाइटिस बी क्या देखने को मिलता है, डी एन ए वायरस से होता है। नेक्स्ट ऑक्यूपेशनल के अंदर याद रखिएगा ऑक्यूपेशन में सबसे ज्यादा पाया जाने वाला, ऑक्यूपेशन हैजार्ड्स के अंदर सबसे पाया जाने वाला ज्यादा कौन सा होता है, जवाब देना हेपेटाइटिस बी। बी को ही क्या बोला जाता है, इसे बोल दोगे सीरम हेपेटाइटिस। क्या बोला जाता है, सीरम हेपेटाइटिस नाम दिया जाता है। हेपेटाइटिस सी को नाम दिया जाता है post transfusional hepatitis, post transfusional hepatitis, post transfusional hepatitis नाम दिया जाता है। चलेगा, अगर आपसे पूछ लेता है ब्लड के बाद में, ब्लड में सबसे ज्यादा यही वाला होता है। चलेगा, डी को क्या बोला जाता है सर, डी ऑलवेज, अरे डी क्या होगा, always with, always with B, D हमेशा बी के साथ में होता है। और हेपेटाइटिस ई सबसे बेस्ट, सबसे नॉर्मल, सबसे सिंपल टाइप का जो हेपेटाइटिस होता है वो ई होता है। ई को बोला जाता है सिंपल टाइप ऑफ हेपेटाइटिस।
और सिंपल के साथ में मोर डेंजरियस, अगर सबसे ज्यादा डेंजरियस, सबसे ज्यादा डेंजरियस यानी जानलेवा कब हो सकता है? During pregnancy. अगर किसी भी प्रेग्नेंट लेडी को ड्यूरिंग प्रेगनेंसी, किसी भी प्रेग्नेंट लेडी के अंदर अगर बात कर लेते हैं, प्रेगनेंसी के दौरान सबसे ज्यादा जानलेवा कौन सा देखने को मिलेगा? सबसे ज्यादा, अरे ये आर एन ए वायरस है डियर, ये डी एन ए वायरस, एकमात्र D N A virus hepatitis B. याद रखिएगा मैंने क्या बोला, लग रही वाला स्क्रीन के ऊपर एक और नया आंकड़ा, क्या बात है। इसका मतलब अब दिल के अंदर कोई कोई थोड़ी थोड़ी चिंगारी वापस से जगने लगी है और अब खुद के अंदर आग लगने लगी है। अंगारे पे राख जमी है तो ये मत सोचो अंदर आग नहीं है, अरे आग बड़ी भर भर के है मेरे दोस्तों के अंदर, क्योंकि जब इनका प्यार इतना भयंकर देखने को मिलता है तो दुनिया को भी झुकना पड़ेगा और पड़ोसी को भी जलना पड़ेगा। हेपेटाइटिस ए को नाम क्या दे दिया sir? Hepatitis A is a infectious type of hepatitis. Hepatitis A is a most commonly seen in the childrens in the India. Simple type of the hepatitis, hepatitis E. Hepatitis B को सीरम हेपेटाइटिस बोला जाता है, या इसके अंदर बनने वाला एंटीजन होता है उसे ऑस्ट्रेलियन एंटीजन बोला जाता है। एकमात्र डी एन ए से होने वाला हेपेटाइटिस बी होता है। प्रेगनेंसी के दौरान जानलेवा ई देखने को मिलता है। डी क्या होता है? डी हमेशा बी से चिपका रहता है, अकेला कभी भी नहीं देखने को मिलेगा। सर ब्लड से फैलने वाला पोस्ट ब्लड ट्रांसफ्यूजनल सबसे ज्यादा फैलने वाला कौन सा होता है? Hepatitis C. सबसे डेंजरियस टाइप का नॉर्मली, अगर नॉर्मली डेंजरियस टाइप का पूछ ले तो जवाब क्या देना है? Hepatitis C is a more dangerous type of the hepatitis. Next आपसे पूछा जाएगा हेपेटाइटिस बी का जो मार्कर होता है उसे क्या बोला जाता है, तो जवाब देना है H B S A जी, यानी हेपेटाइटिस बी का सरफेस एंटीजन ही क्या होता है, इसका बायो के इसका मार्कर देखने को मिलता है, marker of the hepatitis B. Marker of the hepatitis B क्या होता है? जवाब देना H B S A G, hepatitis B surface antigen. Next याद रखिएगा हेपेटाइटिस बी किससे फैलता है? हिपाडेना वायरस से फैलता है, डी डेल्टा वायरस से फैलता है। अरे भैया जी फ्लेवी वायरस, प्रिकोर्ना वायरस और हेपेटिविरिड वायरस से देखने को मिलेंगे ये सारे के सारे हेपेटाइटिस के कंसेप्ट। क्लियर हो गया, चलेगा। अब बात कर लेते हैं कौन से हेपेटाइटिस की वैक्सीन नहीं होती है, कौन से हेपेटाइटिस की वैक्सीन नहीं होती है। कंडीशन को याद रखिएगा, अगर हेपेटाइटिस ए की वैक्सीन है क्या होती है? अरे हेपेटाइटिस कब होता है? जब गड़बड़ कर देते हो, बिना बुलाए किसी के न्योते में चले जाते हो और वहां क्या कर पाते हो, शरीर के अंदर कुछ गड़बड़े कर देते हो तो हेपेटाइटिस हो सकता है। ध्यान रखिएगा, सेक्सुअल इंटरकोर्स करते हो अनप्रोटेक्टेड तो हेपेटाइटिस बी और सी की रिस्क होती है। अगर ब्लड ट्रांसफ्यूजन की रिस्क होती है, दोनों के दोनों होते हैं, ये चीजों का बचाव भी ध्यान रखिएगा। हेल्थ वर्कर में ब्लड से फैलता है, हेल्थ वर्कर में मोस्ट कॉमनली हेपेटाइटिस बी देखने को मिलता है। पूनम महिचा चलेगा, thank you so much dear. या मैंने क्या बोल दिया, कौन से हेपेटाइटिस की वैक्सीन है, जवाब देना ए की है, बी की है और डी की है। वैक्सीन किसकी देखने को मिलेगी? वैक्सीन मेरे दोस्त बोलो तो ए की है, बी की है और डी की तो ऑटोमेटिक हो गई, कौन सी की नहीं है? अरे नहीं किसकी है तो जवाब देना है सी और ई की नहीं है, सी और ई की नहीं है। नेक्स्ट अगर आपसे पूछे फीको ओरल रूट से कौन से फैलते हैं, हेपेटाइटिस ए और E is transmitted mainly by faeco oral route. Hepatitis A और हेपेटाइटिस ई कैसे फैलते हैं? फीको ओरल रूट से फैलते हैं। इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा।
मैं शादी में हूँ, फुल कंसंट्रेशन नहीं हो रहा। अरे वहां पर भी उनको बोल दो, ओपन करवा दो सबके मोबाइल में क्लास, उनको बोलो आप भी देखो, आपका भी कंसंट्रेशन बनेगा। हेपेटाइटिस बी, सी और डी नहीं होगा डियर, राइट आंसर क्या चला जाएगा? ए। इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा, ये हेपेटाइटिस का कंसेप्ट था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा भैया जी, ध्यान से पढ़ते हुए जवाब देने की कोशिश कीजिएगा। और एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जिसने अभी तक क्लास को लाइक नहीं किया, लाइक कर देना, शेयर नहीं किया शेयर कर देना, ताकि सेल्फिश ना बने बेटा, सेल्फिश बनने की कोशिश ना करें, खुद के अंदर जोश जुनून डालना है। और तीन सौ साठ डिग्री की लत लगा दूंगा, ये मेरी गारंटी है, एडिक्शन करवा दूंगा। क्योंकि जो बच्चे इतने टाइम से तीन सौ साठ डिग्री की देखते हैं, मैं पूरे घमंड के साथ में कह सकता हूं वो बच्चे आज के बाद बिना रैशनल की चीज पढ़ना पसंद नहीं करते हैं। वो हर चीज को रैशनल के साथ में पढ़ने की कोशिश करते हैं, वो हर चीज को रैशनल के साथ में पूछते हैं, रैशनल के बिना पढ़ना उन्हें अच्छा नहीं लगता है। और वही इतिहास रच के दिखाएंगे जो रैशनल की चीजें पढ़ेगा, क्योंकि रटना नहीं है अपना, क्या चीज होगी, रटना नहीं है। क्वेश्चन ने पूछा which of the following most indicative of the presence of the hydatidiform mole. अरे हाइडेटिफॉर्म मोल का मतलब क्या हो गया सर? प्रेगनेंसी के दौरान यूट्राइन बॉडी के अंदर क्या हो गया, हाइडेटिफॉर्म यानी सेल्स के अंदर पानी भरने लग गया और सेल में एबनॉर्मल ग्रोथ देखने को मिल रही है, ये वाली चीज हाइडेटिफॉर्म मोल कहलाती है। पहला बोल रहा है a blotchy brown discolouration on the face. अरे मरीज के चेहरे वाले हिस्से में ब्राउन यानी भूरे भूरे कलर के निशान नजर आने लगे। मेरे कमेंट का जवाब नहीं देते हो, ऐसा थोड़ी हो सकता है डियर, आपका जवाब ना दिया हो। हर बच्चे का जवाब देते हैं तो आपका क्यों नहीं देंगे डियर? जरूर देंगे। जी हाँ, लगा दे आग, आग पानी में लगानी है, घर वालों में नहीं लगा देनी है। एक तो पानी में और एक दूसरा पड़ोसी के दिल में। Positive Chadwick sign, the presence of the ballottement और लास्ट बोलता है uterus is the larger than the expected, normal से ज्यादा देखने को मिलता है। बहुत बढ़िया। स्नो स्टॉर्म अपीयरेंस का मतलब क्या हो जाना सर? हमें लगता है बर्फ के बादल गिर रहे हैं। स्नो स्टॉर्म अपीयरेंस का मतलब क्या देखने को मिलता है? बर्फ के बादल गिर रहे हैं। जो बच्चा याद रखिएगा, जो बंच ऑफ the grapes होता है वो मोलार प्रेगनेंसी में होता है, हाइडेटिफॉर्म मोल में नहीं होता है। जो बंच ऑफ ग्रेप्स बोलते हो ना, यानी अंगूर का गुच्छा, अरे बेटा अंगूर का गुच्छा मोलार प्रेगनेंसी में होगा। प्लेसेंटा के अंदर जब क्या हो जाएगा, प्लेसेंटा में जब कैंसर हो जाता है, मोलार प्रेगनेंसी का कंसेप्ट होता है, वहां बंच ऑफ ग्रेप्स ऐसा देखने को मिलता है। वो चीज अलग है डियर, वो चीज अलग है। ये लीजिएगा, अंगूर का गुच्छा वहां नजर आएगा, यहां नजर नहीं आएगा। यहां क्या बोलोगे? स्नो स्टॉर्म अपीयरेंस वाली चीज होगी। क्लियर हो गया? यहां वाली चीजें हां याद रखिएगा। पहला बोल रहा है मुंह को, ये देखिएगा भाई साहब नहीं भाभी जी आए हैं और भाभी जी अपने चांद वाले मुखड़े को साथ में लाए हैं और ये उनके गोरे गोरे गालों पे ये बड़े बड़े सुअर जैसे कान नजर आए हैं। अब ध्यान से देखिएगा, जब भाभी जी प्रेगनेंसी से गुजरती है तो इनके चांद वाले मुखड़े के ऊपर बन जाते हैं निशान। अरे ये बना दिए, ये भाभी जी के चेहरे पे बन गए हैं निशान और निशान यहां पर भी बन जाएंगे। अरे किस हार्मोन के कारण बनते हैं? मिलेनिन नाम के हार्मोन के कारण बनते हैं। अरे किसके कारण? मिलेनिन नाम के हार्मोन के कारण ये इनके चेहरे पे बन गए हैं निशान। और इन निशानों को क्या बोला जाता है? कोलाजमा बोला जाता है।
क्या बोला जाएगा? कोलाजमा बोला जाएगा, या इसे ही क्या बोल सकते हो सर? फेस मास्क बोल सकते हो, और इसे ही क्या बोल सकते हो सर? कोलाजमा या फेस मास्क वाली कंडीशन बोला जा सकता है। क्लियर हो गया? याद रखिएगा इंपॉर्टेंट चीज है। तो ये वाली चीज तो कोलाजमा कहलाती है सर, इसका हाइडेटिफॉर्म मोल के साथ में कोई संबंध नहीं है। चलेगा, बहुत बढ़िया। दूसरा बोल रहा है पॉजिटिव चैडविक साइन, अगर भाभी जी के, अरे भैया जी क्या देखने को, हाँ आदि मानव भाभी जी, चलेगा। दूसरा क्या लिखा है? चैडविक साइन प्रेगनेंसी प्रेगनेंसी के दौरान फीमेल के वेजाइना सर्विक्स का डिस्कलरेशन हो जाना या bluish discoloration of the cervix and vagina during the pregnancy, ये क्या कहलाता है? चैडविक, या इसी को बोला जाता है जैकमेयर साइन, या इसी को क्या बोला जाता है? जैकमेयर साइन। ये चीज भी गलत हो गई। तीसरा ऑप्शन आपसे बोल रहा है बेलोटमेंट, बेलोटमेंट तो एमनियोटिक फ्लूइड वाली चीजों को पता करेगा। जी हां, बटरफ्लाई देखने को मिलेगी। अरे भाभी जी तो खुद तितली जैसी है, लिख लो बटरफ्लाई साइन, अरे लिख लो, ये लो बटरफ्लाई साइन देखने को मिलता है। बटरफ्लाई साइन भी प्रेगनेंसी में देखा जाता है। बहुत बढ़िया डियर, इसे ही बटरफ्लाई बोलोगे और प्रेगनेंसी कंप्लीट होने के बाद ये ठीक हो जाएगा, चिंता मत कीजिएगा। बटरफ्लाई हाँ सिस्टमेटिक लंप इरिथ्रोमेटस में भी देखने को मिलेगा डियर। अब ये बेलोटमेंट क्या होता है? मैंने दो बेलोटमेंट बताए थे, इंटरनल और एक्सटर्नल बेलोटमेंट देखने को मिलता है। अरे इंटरनल और एक्सटर्नल बेलोटमेंट का कंसेप्ट क्या होता है याद रखिएगा सर, प्रेगनेंसी के दौरान फीमेल की एब्डोमिनल कैविटी यूट्राइन बॉडी के ऊपर हम पाल्पेट करेंगे और अगर पाल्पेशन के दौरान इंटरनल करेंगे तब सर्विक्स से जाकर के स्टिमुलेट करेंगे और रीबाउंडेड फोर्स आ रहा है, इसका मतलब एमनियोटिक फ्लूइड सफिशिएंट है। सोलह वीक से बीस वीक पे किया जाता है और बीस वीक के बाद करने वाला होता है एक्सटर्नल बेलोटमेंट। क्लियर हो गया? चलेगा। क्या हो गया सर, आपकी शायरी चेंज कर दी? अरे मेरी शायरी किसने चेंज कर दी? कोई नहीं कर सकता डियर, अपनी शायरी अपनी ही रहेगी, अपने ही तरीके में बोली जाएगी, न तो कोई दूसरा उस तरीके में बोल सकता है और न उनको याद रह सकती है, क्योंकि दुनिया तो रट रट के आती है और अपन चीजों को समझ समझ के आते हैं। क्लियर हो गया? तो जिंदगी को आराम से जीना है, तू हंस, तू मुस्कुरा, तू रोना छोड़ दे, तू जिंदा है, तू जिंदगी की नाक में दम कर दे। क्लियर हो गया? चलेगा। रोहिता शर्मा आप अच्छा ही करेगा, याद रखिएगा। ईसा की अजब से जब दूर किनारा होता है, डूबी कश्ती का बस भगवान सहारा होता है। भगवान पे छोड़ दीजिएगा। ईश्वर की जो लाठी होती है उसमें आवाज नहीं होती है लेकिन पावर बड़ा जबरदस्त होता है, तो चिंता मत कीजिएगा। जो भाई इतने दिनों से बड़े इंतजार बड़े संघर्ष के साथ में अपनी जान लगा करके वहां बैठा है, भगवान बहुत अच्छा करेगा आपके साथ में, ये याद रखिएगा। और ऊपर वाला देता है तो दिल खोल के देता है, निस्वार्थ देता है, मेहनत करने वालों को देता है, लगन के साथ में देता है, तो चिंता मत कीजिएगा। क्लियर हो गया? यहाँ याद रखिएगा, इंटरनल बेलोटमेंट का मतलब सर्विक्स से स्टिमुलेशन दे रहे थे और एक्सटर्नल बेलोटमेंट का मतलब बाहर से कंप्रेशन पैदा कर रहे थे, ये वाली चीज देखने को मिलेगी, तो ये बेलोटमेंट गलत हो गया। अरे सर इसे कंडीशन को क्या बोलेंगे सर, जब अंदर कुछ गड़बड़ होगी, अरे अंदर कुछ गड़बड़ देखने को मिलेगी तो साइज बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी? यूट्राइन बॉडी की जरूर बढ़ेगी, याद रखिएगा।
डूब गई है मतलब कश्ती, अरे डूबी नहीं है डियर, अरे ये उल्टे दिमाग वाला कौन है, डूब गई है डूब गई है कर रहे हो। चलेगा, याद रखिएगा यहाँ कंडीशन क्या हो गई सर, साइज नॉर्मल से ज्यादा बढ़ गई है तो नॉर्मल बढ़ेगी तभी तो स्नो स्टॉर्म अपीयरेंस होगा, स्नो स्टॉर्म अपीयरेंस होगा। स्नो स्टॉर्म अपीयरेंस वाली कंडीशन को नाम क्या दे दिया सर, बर्फ के बादल नजर आए, तो साइज क्या हो गई, बढ़ गई है। इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ध्यान से पढ़िएगा और जवाब दीजिएगा। स्पाइडर एंजियोमा, स्पाइडर कैसा होता है, वैसी चीजें देखने को मिलती है। लीवर वाले पेशेंट में पेट के ऊपर निशान बन जाते हैं, स्पाइडर एंजियोमा कहलाता है। चलेगा, याद रखिएगा वेसल्स के अंदर डायलेशन हो जाएगा, कुछ इस प्रकार की वेसल्स है यह नजर आएगी, ये चीजें क्या कहलाती है, स्पाइडर एंजियोमा से जाना जाता है, इसे याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछ रहा है the nurse is a preparing to start a I V infusion. अरे नर्स क्या कर रही है, मेरा आंसर मनीषा यादव पूछो क्या क्वेश्चन है तुम्हारा। अरे ये ओम प्रकाश कंट्रोल कर, बन के तू मेरी बटरफ्लाई, अरे बटरफ्लाई उड़ जाएगी और तू पीछे रह जाएगा, तू सिलेक्शन निकाल वरना तेरी तितलियां किसी दूसरे तितले के साथ में निकल जाएगी, फिर बोलेगा अरे चली गई मेरा दिल तोड़ के, दिल तोड़ के, दिल तोड़ के, तो दिल तोड़ना नहीं है। The nurse is a preparing to start an I V infusion. जब आईवी इन्फ्यूजन स्टार्ट करेगी, before a inserting the needle into the vein, जब वेन में डाल रहे हो the nurse should apply a tourniquet, nurse tourniquet apply कर रही है। The client arm accomplish the which of the following, tourniquet क्यों लगाने की कोशिश कर रहे हो? अरे बेटा टोर्निक्वेट क्यों लगाने की कोशिश कर रहे हो? बटरफ्लाई बन के निकल जाएगी, बटरफ्लाई सिलेक्शन लेके आओ तो बटरफ्लाई बहुत आएगी, तितलियां बहुत निकलेगी, वरना ये तितलियां ज्यादा नहीं काम आएगी। क्लियर है? गाने पूछ लो तुम्हें, शायरियां पूछ लो, सब कुछ याद है, बस क्वेश्चन मत पूछो, क्वेश्चन का जवाब मत पूछो, चलेगा। टेक्निकल टीम तुझे बटरफ्लाई बना देगी। नहीं नहीं, टेक्निकल टीम तो खुद बहुत बड़ी दीवानी है, वो तो बहुत रंगीली है, शायरियां सुनती रहती है, हंसती रहती है सामने बैठी बैठी। याद रखिएगा ये क्या बना दिया सर, मरीज का हाथ बना दिया, और ये सर हाथ है या हथौड़ा, ये डिपेंड करेगा आप पे। याद रखिएगा इस मरीज के अंदर यहां से आपको क्या लेना है सर, ये कोई वेसल्स है और इस वेसल से सैंपल लेना है। हमने यहाँ क्या कर दिया, एक काफ अप्लाई कर दिया जिसे नाम दे दिया टोर्निक्वेट। ये हमने अप्लाई कर दिया बैंड, इस बैंड को बोला जाता है टोर्निक्वेट। याद रखिएगा टोर्निक्वेट क्यों लगाया, ताकि वेन क्या हो जाएगी, डायलेट हो जाएगी, क्लियर विजुलाइज होगी और ईजी वे में हम किसी भी नीडल को अंदर इंसर्ट कर सकते हैं। और ये कैसे होगी, कंप्रेशन करने के दौरान इसका फ्लो बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, बढ़ेगा, और ईजी वे में क्या देखने को मिलेगी, क्लियरली विजुलाइज होगी। तो distend the vein, stabilize the vein, immobilize the vein या occult artery circulation. Occult artery circulation का मतलब आर्टरी के सर्कुलेशन को रोक दो। ओकल्ट आर्टरी सर्कुलेशन का मतलब क्या देखने को मिलेगी, चलेगा, टेक्निकल टीम भी लपेटी गई सर। अरे सबको लपेट लेंगे बेटा, चिंता मत करो। जब तीन सौ साठ डिग्री बोली तो क्या चीज है, सबको ले लेंगे, चिंता मत कीजिएगा। ओकल्ट आर्टरी सर्कुलेशन, ज्यादा गुस्सा दिला दिया, वीडियो को एंड कर देंगे, लाइव क्लास यहीं टूट जाएगी, बिना फालतू का वायलेंस मत करो इनके अंदर। चलेगा, इसको मत जगाओ, अगर ये पुष्पाराज जाग गया यानी ये सिंगम छिड़ गया तो क्लास को एंड कर देगा। ओकल्ट आर्टरी ओकुलेशन का मतलब क्या हो गया सर? ओकल्शन पैदा कर देना, नहीं करना चाहते हैं। इमोबिलाइज the arm, हाथ को इमोबिलाइज नहीं करते हैं, हाथ को इमोबिलाइज करने के लिए कास्ट अप्लाई करना पड़ता है। अरे प्लास्टर क्लास्ट वगैरह नहीं करते, फ्रैक्चर में इमोबिलाइज किया जाता है, ये गलत हो गया। डिस्टेंट the when, when को क्या कर रहे हो, डिस्टेंट कर रहे हो, इजी या स्टेबलाइज the when, when तो स्टेबलाइज है, हम डिस्टेंट करना चाहते हैं, इजी वे में देखने को मिलेगी। अरे डिस्टेंस का मतलब डायलेशन, अरे डिस्टेंस का मतलब हम वेन को क्या करना चाहते हैं, डायलेट। जैसे ही कंप्रेशन करोगे क्या देखने को मिलेगी, वेन उभरी उभरी नजर आएगी। अरे कौन वेन उभरी उभरी नजर आएगी, अच्छी अच्छी नजर आएगी, आराम से कैनुले को लगा देंगे, वरना मरीज बोलेगा ओए मां उल्टा लगा दिया, और आप बोलोगे नहीं लगा, अभी तो लगा नहीं है, अभी तो प्रैक्टिस जारी है। चलेगा, east and west three sixty is the best. Thank you Mukesh, thank you so much dear. याद रखिएगा राइट आंसर क्या चला जाएगा, ए। टूर्निकेट हमेशा जहां से सैंपल लेना होता है उससे एक से दो सेंटीमीटर ऊपर अप्लाई करना होता है, एक से दो सेंटीमीटर उसे ऊपर अप्लाई करना होता है, ज्यादा अप्लाई नहीं करना है कि वो खराब कर दे। अरे ज्यादा अप्लाई नहीं करना है कि वहां गड़बड़ देखने को मिले, कुछ ही समय तक अप्लाई करना है और सैंपल लेने के बाद उसे हटा देना। मनीषा क्वेश्चन पूछो, मेरा क्वेश्चन मेरा क्वेश्चन से थोड़ी पता चलेगा डियर। अब मुझे कौन सा आप बताओगे कि ये वाला आपका क्वेश्चन था तो कुछ याद आएगा, वरना कैसे याद देखने को मिलेगा। चलेगा, जल्दी से कमेंट कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, क्या मांग रहा है और कैसा जवाब दीजिएगा। यहाँ क्वेश्चन ने पूछा है मनीषा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को लिखो, ये लिखने से नहीं होगा। मेरा क्वेश्चन मेरा क्वेश्चन मेरा क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन क्या है वो लिखो। स्क्रीन के ऊपर सत्येंद्र, स्क्रीन के ऊपर आंकड़ा लगाओ बेटा। रिंकी thank you. Dial अभी वेट करो बेटा, अभी कहां लगा है, अभी तो रोज वाले तक ही नहीं पहुंचे, रोज वाले तक ही नहीं पहुंचे तो ऐसा थोड़ी हो सकता। टॉपिक सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। चलेगा, the the committee appointed to study the arrangement of the necessary from the maintenance phase of the N M E P national malaria eradication programme की फेज को किसने इंप्लीमेंट किया था? अरे Chadha committee, Mudaliar committee, Kartar Singh committee या श्रीवास्तव कमेटी। तो याद रखिएगा कौन कौन सी कमेटी सर, एक कमेटी है जिसका नाम है भोर कमेटी, उसके बाद में आई थी उसका नाम क्या देखने को मिलेगा, मुदलियर कमेटी देखने को मिला था। अरे मुदलियर के बाद में चड्डा कमेटी आई थी, उसके बाद में मुखर्जी कमेटी आई थी। अरे उसके बाद में कौन सी कमेटी आई थी, मुखर्जी कमेटी आई थी। मुखर्जी के बाद में जंगलवाला आई थी, जंगलवाला के बाद में करतार सिंह कमेटी देखने को मिली थी। करतार सिंह के बाद में कमेटी कौन सी आ गई थी सर, करतार सिंह के बाद में श्रीवास्तव कमेटी देखने को मिली थी।
याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट चीजें, Bhore committee, Mudaliar committee, Chadha committee, Mukherjee committee, Junglewalla, Kartar Singh और श्रीवास्तव। ये इंपॉर्टेंट चीज होती है, आपसे एग्जामिनर पूछ सकता है, एग्जामिनर पूछ सकता है। एक तो भोर कमेटी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट देखने को मिलती है, Bhore committee come into the force when, तो जवाब क्या दे दोगे? भोर कमेटी कब देखने को मिली थी? जल्दी से जवाब दीजिएगा। बहुत बढ़िया। इक्वलिटी पे मल्टीपर्पज वर्कर के रूप में जाना जाता है करतार सिंह जी को, बहुत बढ़िया। सर भोर कमेटी कब देखने को मिली थी? तो जवाब क्या चला जाएगा सबका? उन्नीस सौ छियालीस। चलेगा। मुदलियर कमेटी कब आ गई थी? उन्नीस सौ उनसठ के अंदर। सर चड्डा कमेटी कब आ गई थी? उन्नीस सौ चड्डा कब आ गई थी? अरे चड्डा कब आ गई थी? उन्नीस सौ बासठ के अंदर। चलेगा, बासठ तिरसठ के अंदर आ गई थी। मुखर्जी कब आ गए थे? दो बार आए थे, पैंसठ और छियासठ में। चलेगा। जंगलवाला कब आ गई थी? उन्नीस सौ सड़सठ में। करतार सिंह जी कब आ गए थे? उन्नीस सौ तिहत्तर में। अरे याद रखिएगा। और उन्नीस सौ पिचहत्तर में कौन आ गए थे? श्रीवास्तव कमेटी। ये लो आपका फेवरेट टॉपिक। जो बच्चे बोल रहे हैं सर कमेटी आज तक याद नहीं हुई, याद कर लो, इसके बाद जिंदगी में नहीं भूलोगे। क्या बोल दिया भाई, मेरा चड्डा मुखर्जी जंगल में क्यों सुखा रहे हैं? याद करने का तरीका क्या देखने को मिलेगा इसके साथ में याद कर लो, भोर कमेटी, मुखर भोर कमेटी, उसके बाद में Mudaliar committee, Chadha committee, Mukherjee committee, Junglewalla, Kartar Singh और श्रीवास्तव कमेटी। ये आपकी सारी की सारी कमेटियों का कंसेप्ट देखने को मिलेगा। इंपॉर्टेंट चीज याद देखिएगा, उन्नीस सौ उनसठ में आई थी और बासठ में अप्लाई की थी। क्लियर हो गया। इसे तिरसठ के अंदर अप्लाई किया था, चड्डा कमेटी को बासठ में आई थी और ये उन्नीस सौ ये उन्नीस सौ तैंतालीस में आई थी और इसे लागू छियालीस में किया था। तो याद रखिएगा छियालीस हो गया, बासठ हो गया, इसके बाद में ये तिरसठ हो गया, पैंसठ छियासठ हो गया, पैंसठ छियासठ हो गया, सड़सठ हो गया, तिहत्तर हो गया, पिछहत्तर हो गया। याद रखिएगा ये इंपॉर्टेंट चीज है, ये आपको याद करने का शानदार तरीका देखने को मिलेगा। इसी तरीके के साथ में याद करीजिएगा, भूलोगे नहीं। अगर आपसे पूछ ले health survey and development committee, health survey and development committee कब आ गई थी? तो Bhore committee. Health survey and planning committee तो क्या देखने को मिलेगा? Mudaliar committee. Sir Chadha committee में चड्डा वाले भाई साहब ने बड़े हमारे साथ में धोखा किया, याद रखिएगा। चड्डा चड्डा बोले तो शॉर्ट शॉर्ट्स पहने का, उन्हें मच्छर काटेंगे। अरे चड्डे का मतलब क्या होता है? शॉर्ट्स। चड्डे को ही क्या बोल सकते हो सर? शॉर्ट्स बोल सकते हैं। और शॉर्ट्स का मतलब होगा तो मच्छर काटेंगे या नहीं काटेंगे? अरे यहाँ क्या देखने को मिलेगा सर? मच्छर यानी मॉस्किटो का अटैक होगा। और जहां मॉस्किटो की बात आती है, उन्हीं ने तो बोला था national malaria eradication programme with the family planning programme. अब याद रखिएगा चड्डा कमेटी ने बड़ा ही जादू किया था। इन्होंने क्या बोला था कि हम एक ऐसा सर्वे कंडक्ट करवाते हैं, और इन्होंने क्या बोला कि हम एक ऐसा सर्वे कंडक्ट कराते हैं जिसमें दो काम कर देंगे। बोलो क्या काम कर लेंगे? तो इन्होंने बोला नेशनल मलेरिया इरेडिकेशन प्रोग्राम का काम करते हैं, लोगों को घर घर भेज करके जो स्टाफ होगा, हेल्थ वर्कर होगा, मरीज के घर घर जाएगा, वहां जानकारी लेगा, बुखार आ रहा है, वो बोलेंगे नहीं आ रहा है, वो उसको पूछेंगे मलेरिया की जांच करवाई है, नहीं करवाई है, घर के आसपास मच्छर है, नहीं है, ये सारी हिस्ट्री तो मलेरिया के रिगार्डिंग ले लेंगे। अगर बुखार बुखार आ रहा है तो दवाई दे देंगे। और फिर इन्होंने क्या बोला, अगर वो बोलेंगे बुखार बुखार नहीं आ रहा है तो हाथों हाथ ही पैकेट पकड़ा देंगे, ये लो बैरियर मेथड, मौज करो। अरे चड्डा कमेटी के चड्डा नाम के भाई साहब ने क्या बोला था, शानदार कंसेप्ट सुनो। इन्होंने बोला कि घर घर सर्वे कराएंगे, मलेरिया का पता करेंगे, मच्छर है, उन्होंने बोला नहीं है, बुखार आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो ये लो पैकेट और मौज करो अपनी जिंदगी को, जी ले बेटा अपनी जिंदगी। ये वाली चीज बोली थी, तो इस चीज का विरोध कर दिया था मुखर्जी ने। मुखर्जी ने बोला स्टाफ को मरवा दोगे, स्टाफ को जूते पड़ जाएंगे कि ये कौन सा सर्वे कंडक्ट कर रहे हो। पहले पूछा बुखार है क्या, फिर आपने पूछा मच्छर है क्या, नहीं है, तो फिर आपने पैकेट पकड़ा दिया और बोला मौज कर लो। तो ऐसी गड़बड़ नहीं करनी है। तो याद करिएगा इन दोनों प्रोग्राम को डी लिंक किया था। अरे डी लिंक का मतलब अलग कर दिया, नेशनल मलेरिया इराडिकेशन प्रोग्राम को हटा दिया किससे, हटा दिया किससे, फैमिली प्लानिंग से। पूछा जाएगा, याद रखिएगा। फैमिली प्लानिंग और इन दोनों चीजों को अलग करने की जो जिम्मेदारी किसने ली थी, मुदलिया मुखर्जी कमेटी ने। मुखर्जी ने बोला ऐसा मत करो, स्टाफ अपने मिलने वाले हैं, घर में लोग पिटाई कर देंगे। फिर नेक्स्ट आई थी जंगल वाला। जंगल वाला ने क्या बताया था, जंगलवाला ने यूनिफॉर्म कैडर के लिए जानकारी दी थी। क्लियर हो गया, याद रखिएगा। जंगलवाला ने यूनिफॉर्म कैडर का मतलब सही जॉब करने वाले को ज्यादा पैसा, ज्यादा एफर्ट्स लगाने वाले को ज्यादा पैसा, ज्यादा क्वालिटी वाले को ज्यादा पैसा, एक्सपीरियंस पर्सन को seniority, authority, division of work, division of the limitation, health hazards को कम करना, ये सारी जिम्मेदारियां किसकी थी, जंगलवाला ने बताई थी। उसके बाद में करतार सिंह जी आ गए। करतार सिंह जी तो पाजी बोले थे मौज करो भैया जी, यानी बंदा ऐसा होना चाहिए कि सारे काम कर ले। करतार सिंह जी ने क्या बोला कि बंदा तो ऐसा होना चाहिए कि सारे काम कर ले, यानी मल्टीपर्पज वर्कर। याद रखिएगा मल्टीपर्पज यानी ऑल इन वन, एक ही में। जैसे अपन तीन सौ साठ में नर्सिंग को कैसे लपेटते हैं, करतार सिंह जी ने बोला बंदा ऐसा होना चाहिए जो वहां झाड़ू पोछे भी कर ले, वहां नर्सिंग स्टाफ का काम भी कर ले, वहां डॉक्टर का काम भी कर ले, वहां सीनियर अथॉरिटी का काम भी कर ले, गांव में छोटी मोटी सर्जरी कर ले, सारे काम कर ले, ऐसा बंदा ढूंढ के लाओ। तो मल्टीपर्पज वर्कर नाम की पोस्ट, मल्टीपर्पज वर्कर के बारे में जानकारी दी थी करतार सिंह जी ने। और लास्ट में श्रीवास्तव कमेटी आ गई थी। लास्ट में कौन देखने को मिली थी, श्रीवास्तव कमेटी देखने को मिली थी। क्लियर हो गया, ये सारी कमेटियों का कंसेप्ट देखने को मिला था। याद रखिएगा थ्री मिलियन प्लान और थ्री टायर सिस्टम। चलेगा, पाजी तो गजब बंदे हैं, अरे पाजी तो गजब ही होते हैं भैया जी, जिंदगी में लोड लेते नहीं है, मस्त मोला अपनी जिंदगी को जीते रहते हैं और वो अपनी जिंदगी को इतनी खुशी से जीते हैं, वो आगे के भविष्य के बारे में नहीं सोचते, ना पीछे के पुर्जों को लेकर के रोते रहते हैं, वो आज के अंदर जीते हैं और आज की दे दनादन जिंदगी को बहुत अच्छे से जी करके दिखा देते हैं। चलेगा, थ्री टायर सिस्टम देखने को मिला था आपका कहां पर, श्रीवास्तव कमेटी में। P H C, C H C, P H C, C H C और सब सेंटर के बारे में, यानी थ्री टायर सिस्टम आया था यहां पर और थ्री मिलियन प्लान आया था यहां पर। क्लियर हो गया, याद रखें।
बहुत बढ़िया भीम जोशी, क्या बात है, क्या बात है, मौज कर दी बेटा तूने तो आज। तो बताओ ना, मलेरिया के बारे में किसने बोला था? चड्डा कमेटी। राइट आंसर क्या चलेगा? ए। अरे मुदलियर ने बोला, करतार जी ने, श्रीवास्तव, किसी ने नहीं बोला। और आप जिंदगी में भूलना मत, कमेटी नहीं पढ़ाई या ऐसे नहीं पढ़ाई, पूरा टॉपिक लपेट लिया। मैंने बोला था बस आप तो कमेंट बॉक्स की राफेल की तरह चलाते जाओ, नर्सिंग का ऐसा कोई टॉपिक नहीं होगा जो मेरे तीन सौ साठ डिग्री के बच्चों को टिप्स में नहीं होगा। हर कंसेप्ट को करवा दूंगा, ये मेरी गारंटी है। चलेगा, सब करवा दूंगा बेटा। हाँ जी, चिंता मत करो। सारे बच्चे क्लास के अंदर कैरी ऑन हो, टाइम से जुड़ने की कोशिश करें, सुबह नौ बजे एग्जैक्ट जुड़ने की कोशिश करें। और हर दिन एक कसम खा के आएगा कि कल जो आंकड़ा था उस आंकड़े को मैं बढ़ा के दिखाऊंगा, क्योंकि याद रखिएगा ये आपकी प्राइम मोटो रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि तीन सौ साठ डिग्री का परिवार कितना बड़ा होना चाहिए। तो बहुत बड़ा, सबसे नर्सिंग क्षेत्र में सबसे बड़ा परिवार करके दिखा दीजिएगा, क्योंकि मात्र एक ऐसा जगह है जहां नर्सिंग के सारे सब्जेक्टों को एक साथ में डील करवाया जाता है और बेहतरीन तरीके से जो एग्जाम, हर एग्जाम को नस्ते नाबूद करने के लिए बहुत बेहतरीन तरीका से खुद को रिप्रेजेंट करता है। क्वेश्चन ने पूछा है which medication which medication should the nurse plan to have readily available while the client receiving a epidural morphine sulphate. अरे मरीज को क्या लगा रहे हो सर? ये मरीज के अंदर हमने बना दिया सेंट्रल नर्वस सिस्टम। अरे ये उसके ऊपर एक कवरिंग, ये उसके ऊपर दूसरी कवरिंग, ये उसके ऊपर तीसरी कवरिंग। अरे ये ड्यूरा मैटर, ये एरिकनॉइड मैटर, ये पाया मैटर। अरे आप दवाई कहां लगा रहे हो सर? हम यहां पर कोई दवाई लगा रहे हैं एनेस्थीसिया के लिए, यहां पर कोई दवाई लगा रहे हैं ब्लू कलर की लाइन यानी एपीड्यूरल। क्या एपीड्यूरल का साइड इफेक्ट क्या होता है? जवाब देना, हाइपोटेंशन होता है। क्या जवाब दोगे? हाइपोटेंशन देखने को मिलता है। और अगर इसी को सब ड्यूरल भेज देते तो क्या हो जाता? जवाब देखने को मिलता है हेडेक। जवाब क्या देखने को मिलता है? हेडेक देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ हाइपोटेंशन का कंसेप्ट है। अब सुनो, दवाई कौन सी ले रहे हो? मॉर्फिन। मॉर्फिन बोले तो ओपोइड ग्रुप की दवाई है जो मॉर्फिन नाम से जानी जाती है। और मॉर्फिन नाम की जब भी दवाई लगाओगे तो एंटीडोट चाहिए या नहीं चाहिए? चाहिए। पहला बोल रहा है बुप्रे, क्या बोल रहा है? बुप्रेनोफिनाइन हाइड्रोक्लोराइड। याद रखिएगा buprenorphine hydrochloride is a anaesthetic agent, five M L में अवेलेबल होता है और मरीज को सब एरिकनॉइड स्पेस के अंदर लगाया जाता है। चलेगा, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट चीज है। सॉरी, कहां लगाओगे सर? सब ड्यूरल स्पेस के अंदर लगाया जाता है। बुप्रोपियन पांच एम एल का इंजेक्शन आता है और एनेस्थीसिया के अंदर मेनली यही यूज लिया जाता है सिजेरियन सेक्शन के दौरान। क्लियर हो गया, बहुत बढ़िया, thank you Rajneesh, thank you. Next बोल रहा है कैल्शियम ग्लूकोनेट, तो बेटा एमजीएसओ फोर का एंटीडोट है कैल्शियम ग्लूकोनेट, एमजीएसओ फोर का एंटीडोट है, तो पहले से एनेस्थीसिया दे दिया, दूसरी बार देने की जरूरत नहीं है, तो बुप्रोपिनाइन नहीं रखना है। कैल्शियम ग्लूकोनेट तो तब रखते हैं जब एमजीएसओ फोर चाहिए, नहीं रखेंगे। अरे एट्रोपिन रखने की जरूरत नहीं है, एट्रोपिन तो रखते हैं या तो नियोस्टिग्माइन काम में लेते, या फाइसोस्टिग्माइन काम में लेते हैं, या मॉर्फिन पॉइजनिंग हो जाती है, ओपोइड पॉइजनिंग हो जाती, मशरूम पॉइजनिंग हो जाती, या मरीज में ब्रेडिकार्डिया हो जाता है। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ तो एट्रोपिन भी नहीं रखेंगे, तो क्या रखोगे बेड साइड? तो नालक्सोन हाइड्रोक्लोराइड रखा जाता है। तो आपसे अगर एग्जामिनर पूछे मॉर्फिन का एंटीडोट, मॉर्फिन का एंटीडोट क्या देखने को मिलेगा? चलेगा, थोड़ा कंफ्यूजन। अनुष्का कहां हुआ बोलो, अभी कंफ्यूजन दूर कर देते हैं क्योंकि कंफ्यूजन कहीं नहीं करना है। तीन सौ साठ डिग्री के राफेल क्लास में कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए राफेल स्टूडेंटों के दिमाग में। नालक्सोन क्या है sir? Naloxone is a antidote of the morphine. Morphine का एंटीडोट नालक्सोन होता है। और याद रखिएगा एक नाम पड़ा होगा नाल्ट्रेक्सोन, एक नाम पड़ा होगा नाल्ट्रेक्सोन क्या होता है? तो याद रखिएगा वो व्यक्ति जो लॉन्ग टाइम, वो व्यक्ति जो long time low dose of morphine लेते हैं, लो डोज ऑफ मॉर्फिन लेते हैं, लो डोज ऑफ मॉर्फिन लेते हैं, उस मरीज को आपको क्या बोलना है? उस मरीज को बोलना है इसके अल्टरनेट में ही क्या लेना है? नाल्ट्रेक्सोन लेना है। याद रखिएगा जैसे कि मैंने इंजेक्ट मैंने मरीज को मॉर्फिन दी आज, आज अगर मैंने मरीज को मॉर्फिन दिए रखी है तो क्या देखने को मिलेगा? चलेगा डियर, इस आंकड़े के साथ में यह चीज पॉसिबल नहीं हो सकती है। एक्सट्रीमली सॉरी डियर, आप लोगों का भर भर करके प्यार जो मिल रहा था उसी प्रकार से दिखाओगे तो मैं अपनी जान लगा दूंगा, सेशन में कोई कमी नहीं होगी। क्लियर हो गया? याद रखिएगा मैंने क्या बोला, मॉर्फिन का एंटीडोट नालेक्सोन होता है, मॉर्फिन का एंटीडोट नालेक्सोन होता है। लेकिन लॉन्ग टाइम एक मरीज है जिसको आपने बोल दिया आपको लो डोज ऑफ मॉर्फिन रोज लेनी है, रोज लोगे तो शरीर में क्या होगा? टॉक्सिसिटी होगी। उस टॉक्सिसिटी को न्यूट्रलाइज करने के लिए जो एंटीडोट काम में लेते हैं उसे बोला जाता है नाल्ट्रेक्सोन। क्या बोला जाता है? नाल्ट्रेक्सोन बोला जाता है। याद रखिएगा नालेक्सोन अलग चीज है, नाल्ट्रेक्सोन दोनों चीजें अलग है, दोनों चीजों को डिफरेंट रखिएगा। लंबे टाइम तक लेते हो लो डोज में तो इसके साथ में ये रोज देते जाएगा, कभी कभार लेते हो टॉक्सिसिटी से बचना है, टॉक्सिसिटी हो गई ये देना है, टॉक्सिसिटी हो गई आपको क्या देना है? तो जवाब देना है सर नालेक्सोन देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा डियर, नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा और जवाब देने की कोशिश कीजिएगा। Bhim Joshi thank you, no confusion, three sixty is only solution. Question ने पूछा है pro plo prochlorperazine and the compazine is the prescribe for the post operatively, the nurse should evaluate the drug therapeutic effect. दवाई का थेरेप्यूटिक इफेक्ट देखना है when the client express relief from the which of the following. मरीज कौन से सिम्टम को रिलीव होने पे बताएगा कि इस दवाई ने अपना काम कर दिया। दवाई का नाम क्या है? प्लो प्रोक्लोरप्राजीन। याद रखिएगा ये कब देते हो, क्या काम आएगी, जल्दी से जवाब दीजिएगा। पहला बोल रहा है नोजिया रुक गया, यानी मरीज बोल रहा था मेरे अंदर मेरा दिल, अरे जिया झपेटा खा रहा है अंदर ही अंदर, अरे दिल लपेटे खा रहा है, दिल बोल रहा है खाना ऊपर ऊपर आ रहा है, दिल बोल रहा है खाना वॉमिटिंग में कन्वर्ट होगा। दूसरा बोल रहा है डिजीनेस, चक्कर चक्कर, और चक्कर चल नहीं रहा है, चक्कर आने के बारे में बोल रहा है। नेक्स्ट आपको क्या देखने को मिलेगा, चलेगा। नेक्स्ट बोल रहा है एब्डोमिनल स्पाज्म। बेटा डीएमआर एमपीसीएचओ वालों तीन सौ साठ डिग्री को देख लो, दुनिया का कोई क्वेश्चन नहीं होगा जो इससे बाहर चला जाएगा। चलेगा, एब्डोमिनल स्पाज्म यानी मरीज में क्या देखने को मिला है, स्पाज्म वाली कंडीशन। और लास्ट बोल रहा है एब्डोमिनल पेन देखने को मिला था, या उसे रिलीव करेगा। क्या देखने को मिलेगा, ये किस चीज को रिलीव करेगा, तो याद रखिएगा एब्डोमिनल पेन या स्पाज्म को रिलीव नहीं करता। पेन स्पाज्म को रिलीव करने के लिए हमेशा क्या देनी होती है, मसल रिलैक्सेंट। और एब्डोमिनल वाली कंडीशन के लिए कौन सी देते हो, डोट्रोविन, डोट्रोविन नाम की दवाई दे सकते हो, या कौन सी दे सकते हो, डाइसाइक्लोमाइन, डाइसाइक्लोमाइन दी जाती है। एब्डोमिनल पेन के लिए कौन सी दे सकते हो, डाइसाइक्लोमाइन पेन के अंदर भी काम में ले सकते हैं, या कोई भी एनाल्जेसिक दे सकते हो, एनाल्जेसिक कोई भी दे सकते हो। तो ये गलत हो गया। डिजीनेस को दूर नहीं करती है, डिजीनेस को चक्कर वर्टिगो वाला कंसेप्ट होता है, सिनार्जिन काम में ली जाती है। चक्कर वर्टिगो का काम होता है स्टेमलिटिन या सिनार्जिन काम में ली जाती है, याद रखिएगा। तो ये चीज भी गलत हो गई। ये वाली दवाई किससे रोकेगी सर, नोजिया को। अरे ये वाली दवाई किससे रोकेगी, नोजिया को। राइट आंसर क्या चला जाएगा, ए। इंपॉर्टेंट चीज है, याद रखिएगा। पोस्ट ऑपरेटिव में बहुत ज्यादा वोमिटिंग आती है, ये नोजिया को भी रोक देगी और लाइट सेडेशन करती है। ये क्या करेगी सर, लाइट सेडेशन का भी काम करेगी, लाइट सेडेशन, लाइट सेडेशन का भी काम करेगा। यानी मरीज बोलेगा ये गोली लेने के बाद मुझे नींद आने लगी है, ये गोली लेने के बाद मुझे क्या हो गया, मेरा अब क्या नहीं हो रहा है सर, मुझे ज्यादा दिक्कत भी, हाँ मेफेनिक एसिड डी सी एम चलेगा, बहुत बढ़िया, याद रखेगा। ये दवाई लेने के बाद अब मुझे उल्टी उल्टी जैसा भी नहीं लग रहा और मुझे हल्की हल्की नींद आने लगी है, मुझे हल्की हल्की सी नींद आने लगी है। तो ये वाली चीज किसकी मेहरबानी है, तो प्लोक्रोमाजिन की देखने को मिलेगी। Next question, first phase of the pulse polio immunization, pulse polio immunization की फर्स्ट फेज प्रोग्राम कब स्टार्ट हुआ, जवाब दीजिएगा। First phase of the immunization, और कौन सा प्लस पोलियो के बारे में पूछा है। ये आईडी किसने बनाई है बेटा, कंस मामा लिख के।
जवाब दीजिएगा। क्वेश्चन ने पूछा है प्लस पोलियो इम्यूनाइजेशन, याद रखिएगा पोलियो की वैक्सीन होती है जिसका नाम होता है O P V, oral polio vaccine. दूसरी होती है I P V, injectable polio vaccine, और तीसरी वैक्सीन होती है F I P V, fractional inactivated polio vaccine. O P V नाम की वैक्सीन की डिस्कवरी किसने की थी? जवाब क्या चला जाएगा? सेबिन नाम के भाई साहब ने। चलेगा, इस वैक्सीन की डिस्कवरी किसने की थी? साल्क नाम के भाई साहब ने की थी। चलेगा, एक कब आई? उन्नीस सौ चौपन में आ गई थी, ये उन्नीस सौ सत्तावन में आ गई थी। इसका नाम क्या है? इसका देखने को मिलेगा फ्रैक्शनल, क्या बोलोगे sir? Fractional inactivated, inactivated polio vaccine, inactivated polio vaccine, polio vaccine बोला जाता है, याद रखिएगा एफ I P V को। एफ I P V अगर बात कर लेते हैं, ओ पी वी कैसे दी जाती है? ओरल रूट से दी जाने वाली वैक्सीन है। I P V कैसे देते हो? इंट्रामस्कुलर दी जाने वाली वैक्सीन है। इंट्रामस्कुलर कहां दोगे? वास्टस लेटरलिस पे लगती है, zero point zero point five M L दी जाती है। ओ पी वी कितनी दी जाती है? तो जवाब देना है दो बूंद जिंदगी की दी जाती है, दो बूंद जिंदगी की दी जाती है। और एट बर्थ लगने वाला, याद रखिएगा डबल स्टार क्वेश्चन है, एट बर्थ ओ पी वी का डोज होता है, उसे बोला जाता है जीरो डोज। उसे क्या बोला जाता है? Zero dose of polio vaccine given at the which time of the newborn. जवाब देना एट बर्थ, बच्चे के जन्म के टाइम जो ओ पी वी दोगे वो जीरो डोज कहलाती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं एफ I P V कैसे दोगे, तो जवाब देना zero point one M L दिया जाता है इंट्राडर्मल रूट से, zero point one M L दिया जाता है इंट्राडर्मल रूट से, ये इंपॉर्टेंट चीज है। Zero point one M L क्या दोगे? इंट्राडर्मल रूट से दोगे एफ I P V. अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर एफ I P V क्या होता है, तो इसे बोला जाता है लो डोज ऑफ, इसे क्या बोलोगे sir? Low dose of I P V को एफ I P V बोला जाता है। Low dose of the I P V यानी इंजेक्टेबल पोलियो वैक्सीन का कम डोज बना दिया जाता है, उसे बोला जाता है F I P V. F I P V कब दिया जाता है? जवाब देना छह और चौदह वीक पे। एफ I P V कब दिया जाता है? छह और चौदह वीक पे दिया जाता है। I P V का सिंगल डोज दिया जाता है, I P V का सिंगल डोज दिया जाता है चौदह वीक पे। I P V का सिंगल डोज दिया जाएगा, कब दिया जाएगा मेरे दोस्त? चौदह वीक पे दिया जाता है। और ओ पी वी वाली चीजें क्या देखने को मिलेगी? अनिल राठौड़ बेटा क्लास को कैरी ऑन करे, सारी चीजें अच्छे से ही बताई जा रही है। चलेगा, ओ पी वी का डोज कब दोगे सर? एट बर्थ देंगे। अरे एट बर्थ दे दिया वो जीरो डोज, उसके बाद में कब दे दो? छह वीक पे दे दो, दस वीक पे दे दो, चौदह वीक पे दे दो। उसके बाद कब दे दोगे सर? सोलह से चौबीस वीक पे दे दो, और उसके बाद सोलह से चौबीस वीक पे दे दो। कितने लग गए? याद रखिएगा यहां कंसेप्ट क्या हो गया, एक हो गया एट बर्थ, ये क्या देखने को मिला? बर्थ। पांच डोज इम्यूनाइजेशन शेड्यूल में ओ पी वी के पांच डोज दिए जाते हैं, याद रखिएगा। लेबेटालोल याद रखिएगा। ये चीजें क्या बता दी, इंपॉर्टेंट चीज है सर। ओ पी वी के डोज कब कब कितने कितने दोगे? Eight birth, six week, ten week, fourteen week और सोलह से चौबीस महीने पे दिया जाता है। सोलह से चौबीस महीने पे लगने वाला होता है बूस्टर डोज। ये क्या होता है? Booster dose. ये क्या होगा? फर्स्ट होगा, सेकंड होगा, थर्ड डोज होगा, और जीरो डोज एट बर्थ दिया जाता है। अगर आपसे स्पेशल पूछे In the immunization schedule last dose of the O P V, तो जवाब देना ये। और अगर नॉर्मली पूछ ले last dose of the O P V given eight, तो जवाब देना फाइव ईयर। अगर ये वाला सवाल पूछ ले तो जवाब देना पांच साल, क्योंकि ओ पी वी का लास्ट डोज पांच साल पे लगता है। लेकिन शेड्यूल में कब लगता है? शेड्यूल में अब लगता है, बाकी कब लगता है? पांच साल में लगता है। I P V क्या होता है? सिंगल डोज में लगता है, चौदह वीक पे दिया जाता है। लेकिन अगर आपने छह वीक पे एफ आई पी वी का डोज दे दिया तो सेकंड भी एफ आई पी वी दो। समझ पा रहे हो ना मेरी बात? अगर मान लो कि सर बच्चे ने, बच्चा पैदा हुआ, पहले हमने क्या लगा दिया, एट बर्थ हमने दे दी वैक्सीन, जिसका नाम क्या था, हेपेटाइटिस बी दे दिया, ओ पी वी दे दिया, बी सी जी दे दिया, क्या दे दिया, बी सी जी दे दिया, हेपेटाइटिस बी दे दिया, ओ पी वी दे दिया। छह वीक बाद बच्चा वापस से हॉस्पिटल में आया, छह वीक बाद जब बच्चा वापस से हॉस्पिटल में आया, अगर बी सी जी नहीं दी तो बी सी जी दे दो, अगर बी सी जी नहीं दी तो बी सी जी दे दो, नहीं तो बी सी जी दे दिया तो उसके बाद में क्या दे, रोटा वायरस दे दो, पेंटावेलेंट दे दो, और क्या दे दो, हेपेटाइटिस बी का वैक्सीन दे दो, नहीं दिया तो नेक्स्ट क्या दे सकते हैं सर, नेक्स्ट एफ आई पी वी का डोज देंगे और न्यूमोकोकल का डोज देंगे। तो याद रखिएगा जब F I P V six week पे दे दी तो वापस से चौदह वीक पे second dose of the F I P V लगा दो। अगर आपने क्या नहीं दिया चलेगा चलेगा, सही बात है रितिका, याद रखिएगा ये मैंने क्या बोला, अगर सिक्स वीक पे आपने एफ आई पी वी का पहला डोज दे दिया, फोर्टीन पे दूसरा दे दो। अगर सिक्स वीक पे हमने नहीं दिया तो फोर्टीन वीक पे क्या दे दो, डायरेक्ट एफ आई पी वी का सिंगल डोज दे दो। और सबसे पहले इसकी शुरुआत कब हुई थी, जवाब दे देना सर, नौ दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे और बीस जनवरी बीस जनवरी उन्नीस सौ छियानवे को। याद रखिएगा नर्सिंग स्टाफ की जिंदगी की पहली कमाई, बी सी जी कितना देना है, अरे dear B C ji eight birth दिया जाता है, एट बर्थ दोगे तो बी सी जी देना है zero point zero five M L B C G, और उसके बाद अगर आपसे पूछा जाता है तो zero point one M L देना है आफ्टर, उसके बाद कभी भी देना है, ये वाला देना है, वरना जीरो पॉइंट जीरो फाइव देना है। नेक्स्ट मैंने क्या बोला है, याद रखिएगा अगर एग्जामिनर का, याद रखिएगा जितने भी तमाम नर्सिंग स्टूडेंट मुझे देख रहे हैं या बाद में देखेंगे, याद रखिएगा आपके जिंदगी की पहली कमाई थी वो थी पोलियो की वैक्सीन की ड्यूटी। याद रखिएगा पोलियो के अंदर घर घर जाकर के प्लस पोलियो अभियान को आपने बढ़ावा दिया था, वो जिंदगी की पिचहत्तर रुपए की कमाई थी और बहुत ज्यादा खुद के अंदर प्लीजरेबल मूवमेंट लाए थे और लग्जरियस लाइफ को फॉलो किया था। यानी पिचहत्तर रुपए की आठ घंटे की ड्यूटी करने के बाद पिचहत्तर रुपए मिले थे और रेस्टोरेंट पे जाकर के दो सौ रुपए का खर्चा करते थे, उसकी खुशी अलग होती थी। याद रखिएगा जिंदगी की सबसे पहली कमाई कौन सी थी, पोलियो की थी। याद रखिएगा तीन दिन की ड्यूटी करने के बावजूद दो सौ पचास दो सौ पच्चीस रुपए मिलते थे। एफ जेड जैसी बाइक लेके जाते थे, कई बच्चे जो आपकी बुलेट वगैरह लेके जाते थे, तीन सौ रुपए का तेल जला देते थे, चार सौ रुपए की पार्टी कर लेते थे और दो सौ पच्चीस रुपए कमाते थे। वो जीवन का अलग ही मूवमेंट था, वो अलग ही मूवमेंट था। सर सवा दो सौ रुपए मिल रहे थे, पांच सौ रुपए का खर्चा कर रहे थे, लेकिन प्राउड फील कर रहे थे कि हम कमा रहे हैं। तो फील कीजिएगा अगर उसमें इतनी खुशी मिलेगी मेरे दोस्त तो अस्सी हजार की जब सैलरी आएगी तो जिंदगी चेंज हो जाएगी।
जब आप अस्सी हजार की सैलरी लाओगे और उसमें बहुत ज्यादा खर्चा खुद कर दोगे, घर वालों को पचास हजार रुपए दे दोगे और बहुत अच्छी लग्जरियस लाइफ को जीवोगे, वो चीजें क्या देखने को मिलेगा चलेगा। याद रखिएगा, कई बच्चे डबल पैसे उठा करके उसे साढ़े चार सौ कर देते थे, वो अलग बात थी, वरना पिचहत्तर ही मिलते। सरकार पिचहत्तर रुपए एक दिन के देती थी, तीन दिन की ड्यूटी दो सौ पच्चीस रुपए देखने को मिलता। उस पहली कमाई में इतनी खुशी थी, तो इस खुशी को कन्वर्ट कीजिएगा और अपने सिलेक्शन को मजबूत कीजिएगा और फिर आपकी जिंदगी में चार चांद लग जाएंगे जब अस्सी हजार की सैलरी आएगी। तो याद रखिएगा, सबसे पहला पंचानवे और छिन्नू में प्रोग्राम चला था और वो चीज आज भी चली आ रही है। पहला जो कैंपेन होता है वो हमेशा दिसंबर में होता है, दूसरा कैंपेन हमेशा कब होता है? जनवरी में। पहला दिसंबर में और दूसरा जनवरी में देखने को मिलता है। बहुत बढ़िया डियर, मुझे पता है मैक्सिमम टू मैक्सिमम बच्चे ड्यूटी करते हो, कॉलेज की फर्स्ट ईयर से ही आपकी ड्यूटियां लगा दी जाती है उस पे, इसमें हॉस्पिटल में, और पोलियो के अंदर पक्का ड्यूटी की होगी। हाँ, हालांकि कई बच्चे बंक मार लेते थे लेकिन नाम जरूर लिखवाते थे, दो सौ पच्चीस जरूर उठाते थे। चलेगा। Eligible couple registered is maintain at, eligible couple का रजिस्टर्ड कहां मेंटेन किया जाता है? अरे एलिजिबल का मतलब काबिलियत और कपल का मतलब कप और प्लेट। कप और प्लेट का मतलब एक का नाम है कप और दूसरी का प्लेट। कप का नाम है हस्बैंड और प्लेट का नाम है वाइफ। अरे बिना कप और प्लेट के चाय से मुंह जल जाता है। कप और प्लेट को मेंटेन कीजिएगा, कपल कहलाएगा। शादीशुदा का वो जोड़ा जिन भाभी जी की उम्र पंद्रह से लेकर के उनपचास साल है, पंद्रह से लेकर के उनपचास साल है, वो क्या कर सकती है? रिप्रोडक्शन कर सकती है, बच्चे पैदा कर सकती है। इस चीज को बोला जाता है एलिजिबल कपल में फीमेल की एज। कई बार पूछा जाता है एलिजिबल कपल के अंदर फीमेल का जो एज ग्रुप होता है उस एज ग्रुप को क्या बोला जाता है सर? पंद्रह से उनपचास। अगर इंडिया के अंदर बात करोगे सर, इंडिया में एलिजिबल कपल का नंबर क्या होगा? जवाब देना one thirty to one eighty per thousand, हजार के ऊपर ये देखने को मिलता है। ऑन एंड एवरेज बोलोगे तो जवाब क्या चला जाएगा? डेढ़ सौ कपल। याद रखिएगा, भारत के अंदर अगर हजार की पॉपुलेशन देखोगे उनमें से डेढ़ सौ क्या देखने को मिलेंगे? शादीशुदा जोड़ा जो क्या कर सकता है? बच्चे पैदा कर सकता है। जी हाँ डियर, पैंतालीस और उनपचास दोनों होता है। बेस्ट जवाब उनपचास जाता है। ये ऑप्शन में नहीं होगा तो पैंतालीस दे देना, अगर ये ऑप्शन में नहीं हो तो ये वाला जवाब सही देखने को मिलेगा, लेकिन पंद्रह का चौदह मत करना, लेकिन सबसे बेस्ट ये होता है। चलेगा, इसका रजिस्टर्ड मेंटेन किया जाता है सब सेंटर पे, यानी जब भी शादी होगी किसी भी गांव में तो उन्हें पता है कि शादी के बाद में किलकारी कभी भी गूंज सकती है, तो किलकारी का रजिस्ट्रेशन कहां करवाया जाता है? सब सेंटर पे किया जाता है। डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर, पी एच सी या सी एच सी पे नहीं होगा। सब सेंटर की पॉपुलेशन क्या है तो जवाब देना सर तीन हजार से पांच हजार, तीन हजार से पांच हजार गांव की जहां पॉपुलेशन होती है वहां क्या बना होता है? सब सेंटर देखने को मिलता है। याद रखिएगा, बहुत बढ़िया इंपॉर्टेंट चीज देखने को मिलेगी। नंबर आपसे पूछे जाएंगे, संख्या पूछी जाएगी और यही याद रख लेना। एलिजिबल कपल को कॉन्ट्रासेप्शन के बारे में सजेस्ट करना क्या कहलाता है? अरे उसे बोला जाता है कपल प्रोटेक्शन रेट। और कपल प्रोटेक्शन रेट कितनी होनी चाहिए? मोर देन सिक्सटी परसेंटेज, यानी इन डेढ़ सौ में से कम से कम साठ प्रतिशत को बोलना है कि मेहरबानी करके आप इंतजार कीजिएगा, सब्र कीजिएगा, सब्र का फल मीठा होगा। और अगर आप डेढ़ सौ के डेढ़ सौ दे दनादन अपने वर्क पे लग गए तो देश की पॉपुलेशन देखते ही देखते क्या से क्या हो जाएगी। फिर बोलेंगे क्या से क्या हो गया देखते देखते।
तो याद रखिएगा इन डेढ़ सौ में से बोलना है साठ परसेंटेज जनता को बोलना है आपको छुट्टी मेंटेन करनी है, और चालीस परसेंटेज को बोलना है आपको अपने कर्तव्य का निर्वहन करना है, अपने कर्तव्य को निभाना है। जब वो चालीस परसेंटेज काम को करके रुक जाते हैं तो फिर बोलना है इनको करना है। और इस चीज के करने के लिए हमें क्या देना पड़ेगा? अरे यही तो बोला है कपल प्रोटेक्शन रेट, उन्हें बोलना है प्रोटेक्शन काम में लो। कौन सी ले, बहुत सारी पढ़ाई है सर ने, उनमें से कोई भी लो, लेकिन कप और प्लेट को बोलना है प्रोटेक्शन ले। कप और प्लेट को क्या बोलोगे? प्रोटेक्शन ले। राइट आंसर क्या चला? ए। चलेगा। समय की सीमाएं समाप्त हुई मेरे दोस्त। I hope आप सब लोगों ने आज के सेशन को बहुत अच्छे से एंजॉय किया होगा, एक छोटा सा ई सी जी टॉपिक को छोड़ करके। तो सारे विद्यार्थियों को बता देता हूं, कल की क्लास के अंदर एक बेहतरीन जोरदार जबरदस्त जिंदाबाद वाले आंकड़े के साथ में खुद को लेके आएगा, पूरी की पूरी ई सी जी का पोस्टमार्टम कर दूंगा, ये मेरा वादा है। लेकिन करूंगा तभी जब स्क्रीन के ऊपर बहुत बड़ा आंकड़ा लगेगा, उससे पहले मेरी हिम्मत नहीं हो पाएगी। और जिस दिन ई सी जी को मैंने एक्सप्लेन कर दिया, याद रखिएगा कल्पना भी नहीं की होगी ऐसी ई सी जी एक्सप्लेन कर दूंगा और दुनिया का कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो उस ई सी जी से बाहर चला जाए, ये मेरी गारंटी है। लेकिन शर्त आपको निभानी पड़ेगी और खुद के अंदर जोश जुनून पैदा करना पड़ेगा। जैसे ही शाम को क्लास शेड्यूल होती है, क्लास को मैक्सिमम बच्चे तक इंफॉर्मेशन करके कल की क्लास के अंदर बहुत बेहतरीन आंकड़े के साथ में खुद को लाना, और आपका आंकड़ा ही मुझे बता देता कि सिद्धार्थ अब ई सी जी पढ़ा दे के लिए आपको बोलने की जरूरत नहीं है। अगर आज के सेशन में आप लोग कर दिखाते तो मैं पढ़ा देता, आप लोग नहीं कर पाए तो वो अलग चीज है। कल के सेशन में इंतजार रहेगा, अगर कर दिखाया तो कर दिखाऊंगा और नहीं कर दिखाया तो फिर इंतजार किया जाएगा। याद रखिएगा कुछ डाटा होता है, कुछ कंटेंट होता है, बहुत बेहतरीन होता है और बहुत बेहतरीन जान लगाई जाती है उस डाटा के अंदर, तो आपका भी यूटिलाइजेशन होता है, आपकी भी मेहनत होनी चाहिए, आपके अंदर भी जोश होना चाहिए कि हाँ अगर कोई तीन सौ साठ डिग्री में हमारे लिए इतने एफर्ट्स लगा रहा है, दुनिया के तमाम क्वेश्चनों को एक जगह समेट के फंसाने की कोशिश की जा रही है, तो हमारा कर्तव्य बनता है कि इस तीन सौ साठ डिग्री के परिवार को एक बहुत बड़ा परिवार के रूप में काउंट किया जा सके या इस बहुत बड़े परिवार के रूप में इसका यूज हो सके। जो आपको कंटेंट दिया जाता है उसका यूटिलाइजेशन। अभी तक जिस बच्चे ने क्लास को लाइक नहीं किया, लाइक कर देना, शेयर नहीं किया मैक्सिमम बच्चे तक शेयर कर देना, इंफॉर्मेशन दे देना, और कल की क्लास में धुआं धुआं करके दिखा देंगे कि क्या कंसेप्ट होते हैं, क्या लॉजिक होता है, क्या नॉर्सेट होता है, क्या नॉर्सेट को कैसे औकात दिखाई जाती है। तो चलिएगा, खुद के अंदर जोश जुनून पैदा कीजिएगा अपने और अपना माता पिता के सपनों को साकार करने के लिए दिन और रात एफर्ट्स लगाते जाएगा। दुनिया में मुश्किल कुछ नहीं है, इस दुनिया में तू जरा हिम्मत तो कर, ख्वाब बदलेंगे हकीकत में, तू जरा कोशिश कर। चार से छह घंटे की पढ़ाई आप लोगों को करनी है। सुबह सुबह मैंने मेरा काम कर दिखाया, डेढ़ घंटे की क्लास में बेहतरीन कंसेप्ट फंसा करके। अब डेढ़ घंटे की पढ़ाई मैंने करवा दी, चार से छह घंटे की आप कर लीजिएगा। शाम को इतना सेटिस्फेक्शन होगा, आठ से दस घंटे की पढ़ाई के बाद कुछ भी मुश्किल नहीं होगा, कुछ भी मुश्किल नहीं होगा। जो बच्चा आठ से दस घंटे पढ़ने की औकात रखता है वो दुनिया के हर एग्जाम को नस्ते नाबूद करवा देगा, ये मेरी गारंटी। क्वेश्चन सेशन में कंटेंट में क्वालिटी में कोई उत्कृष्ट परिवार के द्वारा कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा। शर्त यह रहेगी आपको पढ़ना है, मेहनत करना है, खुद को स्टेबल करना है। तो अच्छे से पढ़ते रहे, मस्त रहे, बने रहे उत्कर्ष परिवार के साथ और कर दिखाएगा कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। Thank you so much.